डॉक्टर पुष्पिंदर सेंग्जी दी संपादित पुस्तिक रज के अमीर बढ़ने। एक पुस्तक स्मर्पणे उना सुचेद नौजवाननु जिनाने नैतिक गुणां कलावां ती सुचजियां प्रम प्रामानाल अपने जीवननु अमीर बढ़नाउन दारस्ता अपनाया है। पैलाली रज के अमीर बढ़ने पर सानू रज के अमीर बढ़नान चाहिए। कलर टेलिविजन वी सीया राज साड़े करांच होन। सोनी कोठी, चिप्स वाले फर्ष, डनलप दे सोफे आद तरां तरां दी सजावट दा समान साड़े कोल हुवे। सोने ती रंगेन कपडे, दस्तारां, चुनियां, कीमती बूद जरूर पाई। ये गल्लां तो कुझ भी नहीं। गुरू साब ने ता सानू किया के मोतियां दे मंदर पाव कोठियां महल उसारो। इना मोतियां दियां कोठियां विच रतन सजाओ, जडाओ, दिवारां ते वालपे परी नहीं सगों कीमती कस्तूर ते चंदन दे लेप लगाओ, हर तरां दी अमीरी माना। पर एक शर्त लादिती हैं, ए सब देखके देन वाला दातार ना पुल जाए, मत देख पूला वी सरा, माया देखके रबनू ना विसार दै, साड़े सरीर दे आले द्वाले रज के माया हुवे, पर साड़ा मन नीवा ते मत उची ही हुवे। ए सब कुछ किर्थ कमाई नाल ही हुवे, पापा नाल नहीं, दसवांद जरूर कडिये, गरीबानी मदद जरूर करिये, तरम पर चार प्रती जागरूख हुए, ए सब कुछ कर देयां गुरू साड़े ते होर बक्षिश करेगा, नहीं ता साड़ावी हाल अमरीका ते रूस देवासियां वर्गा हुएगा, इना देशां दे लोक साड़े तो कई साल पहला इंकारां कुठियां दे एर कंडिशनरां दा अनंद मान चुके हाल, पर मंदी शांती नहीं नहीं, उने तन दे सुखनाल मंदी शांती मंद रही हाल, अगला लेक, अगला लेक है, उंती दा साइन्स ने हर पासे बड़ी उंती केती है, रेला, मोटरा, रेडियो, सेनमे, टेलेवीजन, सुमंदर दियां डुंगायां वेच पंचन वास्ते डुप कणियां, ते असमाना चुड़नली हवाई जहाजाद, साइन्स दियां काड़ां, मनुखी जीवननू सुखी ते राम साइन्स दियां, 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 साइन्स दिय इस ते सामने लोग हो जान ते चन स्तारियां तक जल्दी तो जल्दी पॉन सके। रेडियो ते टेलिवीजन दी यां काड़ां जाहिर कर दिया हान के इंसान दे अंदरे खाईश है क्यों सारे जगदे संगीत खबरान दे आवाजानों कार बैठाई सुन सके। सिन में ते टेलिवीजन दी काड़ साबत कर दिया है के इंसान पैदल दूर दराज जाके तमाशे देखन दी बजाए। कार बैठ के सोने सोने तमाशे विखने इंचोंद है। इंसान इंचोंद है के उधे सब दुश्मन जा मर जां, जा उधे अधे इन हो जां। ते उन्हें अपने इस खाश नो पूरा करन लई, एटम बामब ते हाइड्रोजन बामब त्यार कीते हैं, ते ऐसी यां तोपा बढ़ाया हैं, जो हजारा मिलां ते बैठे वेरी नो मिंटांस केंटांच बरबाद कर सकते हैं। साइंस दियां उक्त काड़ां इन्सान दे अंदर दियां खाशा सबंदी एक बड़ा अजीव नियम जा असूल पर गट कर दिया हैं। वो असूल हैं के इन्सान अपने सुखां दी पूरते लिए काट तो काट समावर्तना चोंदा है। दुजे अक्रांच इन्सान चोंदा है के उसनों मूं अंगे सुख बगर इंतजार दे बगर उड़िकन दे फौरन मिलनुण इन्सान सुखां दाशिक हैं। ये सुखां नू ड़िकना नहीं चोंदा है। इंसानी जीवन दी सारी कोशिश देर नल मिलन वाले सुखानू जल्दी तो जल्दी प्रापत करन दीए। ए सुखानू डिकना नहीं चांदा, बलके चांदा है के सुखान्दी खाहिश पैदा हुन दे आई। सुखान्दी प्रापती हुवे ते इसमू अपणियान खोजा, ते कोशिशांदी सफलता सम्झदा है। सुख पामे जिस मनी हों पामे मानसिक। इनानू पोगदा इंसान दा मन ही है। थंडा पाणी पामे बुल्लाओं ते जीवनू थंडियां करदे। तो इस थंड़कनू मैं सूस के वल इंसान दा मन ही करदे। इसले सब सुख इनसान दे मनन सबंद रखती हैं ते मनंदर सीतलता स्वातियनंद कैदा करदी हैं। इनसान दे क्या स्वेच जिन्नेवी सुख हैं, वो अगर इसनू सारे मिल जान। ता इनसान दा स्रेरी नी बलके दा मनवी अत्यांत सुख शान्ती ती खेड़े चाएगा। दूसरे अकांट सरब सुख केवल मननू सुखी बना सकदे हैं। इनसान ओधों दर्श तौरती सुखी होएगा जदों ये जो चाही उसमों फौरन प्रापत कर सकेगा। जदों इनसान दी चाना ते उधी प्रापती विच कोई वक्फा जा कोई देर नहीं होईगी। जदों इनसान इस अदर्श कवस्था चाहेगा के जो चाही उप्रापत कर सकें। तदों माडियां गल्ला पाप, दुख, वमारी, मौत, चिंता, फिकराद नहीं चाहेगा। तेदे उल्ट सिहत, निर्मलता, निक्की, सदीवी जीवन, सदीवी खुशी, ते खेडे ते सर्बत दा पला जाहेगा। साइंस लई इंसान दे सामने उक्त समाल लिया सकना अजे बहुत दूर है, क्योंके साइंस दियां सब काड़ाने अजे तक इंसान दे मननों सुखी, संतुर्ट, ते निर्मलता नहीं पड़ाया। एदे उल्ट साइंस्नियां सब गड़ाने इंसान अंदरी इर्खा, नफरत, डर, खोदगर्जी ते वैर ग्रोध अगे नळों विवदा देता है। ते इंसान एक दूसरे नूँ खतम करन दे आहार चिल, सरगर्म नज़र आ लिया। की कोई होर तरीका है ज़ड़ा इंसान दे मननों निर्मल करके सुख ते शान्ती दे अवस्था चिला जावी। जिते के दी हर खाहिश फौरण पूरी हो जएन। इत्थो ताक्यों खाईशां ते फुर्मियां तो उत्ते हो जाए ते ऐसी वस्थाज पहुंचे जिते सदीवी जीवन, सदीवी खेड़ा ते सदीव सुख होगे इस दा ज्वाब साइंस दियां करड़ा नहीं दे सकती हैं क्योंके वर्तमान साइंस पदार्था नलसबंद रख दी इंसान दे मन नलसबंद नहीं रख दी इस दा ज्वाब के विल पूरब देरिशियां दी हजारां साल दी हुई खोज दिन दी है पारत वर्ष दे महापुर्खा ने इंसान दी फित्रत जासुबानू जदो गौनल विचार्यां तैहु देख्या कि इंसान पूरन सुखी ते निहाल रहना पसल्द करते ते जिन्नी जल्दी उसनू सदीवी सुख मिल सके उन्नाई खोशंदे इना महापुर्खा ने इवी दे खिया ते इंसान दे अंदर ही अन्पव कीता है कि उस सुख सागर तू विच्छड के मन जाइंद्रियां दी दुनियाच हर पासियों उस सुख सागर नू लब रहा है इनसान दे मन दे पिच्छे जो पूरण सुख सागर उसनू प्रापत करन जाउस तक पॉंचन लए महापुर्खा आत्मग साइस्तान नानी नाम दी इजाद कीती नाम दी काड अनुसार मनुक्खी मन अपनियां बार मुखी ख्याल तरंगानू बंद कर सकद ते अपनियां रुचियां नूंतर मुखी करके अपनिщее अंदर ले सुख सागर तक पॉंच के सदीवी जीवन ते सदीवी खेडा प्रापत कर सकद जद नाम्दा काफी अभ्यास हो जाए, ता इंसान्दा मन फोरन अपने अंदरले सुक सागर ब्रह्म तक पॉंच के, पहले उस पूरन पार ब्रह्म दे आसरे, ते अपनियां सब खाशांद रिष्टमान जगत्च पूरियां हुंदियां वेखदै, ते होली होली इच्छिया क करनी, इसलिए छड़ दन्दै कि उ अपनी हर इच्छिया दी पूर्ती दे स्वाधनू अपने वेखदू जुडन दे स्वाध नानों डड़ा फिकाते कटियां प्रतीत करदा, उसनों यकीन हो जान्दै कि इच्छिया दी पूर्ती कदी उन्ना सुख नहीं दे सकली, जिन्न सुख उसनों अपने मूल, अपने तोर मरकज पारब्रम परमेशर सिरी वैगरुजी दे नाल जुडनते अपेध हों तो प्रापत होंदा, वैगरुजी दे नाल जुडनते उसनाल अपेध हों तो जो खुशी सुआते सुख प्रापत होंदा, उसते सामने त्रिलोकी दे रा माई मेरे मन को सुख, कोट अनन्द राज सुख पुगवे, हर सिम्रत बिन से सब दुख रहाओ, कोट जनम के किल्बिक नासे, सिम्रत पावन तनमन सुख, देख सुरूप पूरन पयासा, दर्सन पेटत उतरी पुख, चार पदारत, अस्ट महासिद, काम तेन, पार्जाथ हर हर रुख, नानक सर्न गही सुख सागर, जनम मरन फिर गर्बन तुख, सिमर सिमर काटे सब रोग, चर्ण त्यान सर्ब सुख पुग, तनमन अगला लेख है, सफल जीवन, तजर्बा सिखोंदाय के सुधार्दा काम सथा साड़े अंदर हिंगा, बार दी दुनियां दे दुश्मनां ते बदी दे हमलियां तो बचन गई, सानु अपने अंदर ले चिन्ता, फिकर, डार ते परेशानी दे ख्यालां तो बचनां चाई गया, सानु दूसरे आदमियां दा लालेच, बई मने, परेशानी, खुदगर्जी नुकसान नहीं पहुंचा सकदे, पर जे असी दूसरे आदे माडे ख्यालां नू सच्चा समझीए, कबूल करिये, अपनाईए, ते अपने आपुते, दूसरे आदे माडे ख्यालां नू असर करन दे इजाज़त देगे, तासी अपनी सजा आपी नियत कर देआ, किसी आदमी दे माडे ख्यालां नू जा माडे चीज दी बुर्याई नू रद कर देण दी, जां कबूल कर लेन दी, सनु खोल लेए, सच्चाई एया के वाईगरु जी चंगे हम ते चंगे वाईगरु जी तो सब चंग्याई प्यादा हुं दिया इस जगत विच सुवाई वाईगरु जी ते चंग्याई दे होर कोई अस्थिर ते निगर वस्तू ना है ना हो सकती है जे कर साड़ाई मिस्चा हो जाए तब फिर सानु मनना कहेगा कि बदी वेच कोई सच्चाई जा शक्ती नहीं जे वाईगरू ही वाईगरू सब पासे है तब बदी जो वाईगरू दे उल्ट है किस तरह हो सकती है वाईगरू तो उठपन होई जगत रचना वेच वाईगरू वरगियां चंगियां चीजां ही अस्थिर हो सकती हैं वाईगरू तो व्रोदी चीजां वेच निगरता जा सच्चाई नहीं हो सकती इसलिए बदी ते बदी दा डर केवल अग्यानि माननों पास दे हैं जिसनु ये पता नहीं के जगत रजना वाईगुरु तो उप पन्होन करके वाईगुरु रूप है ते चंगी है। पामे इस सच्चाई सानु पूरी तरां समझ नहीं आ सकते पर फेर वी इस सच्चाई दे चानन विच तक्यां साथी द्रिष्टी ही बदल जांदी है। ते असी बदी माया तो अपने आपनों बचा सकते हैं। बदी वास्तव विच है नहीं पर पास्दी है। ते पास्दी भी अज्यानी माननों है। खत्रे दा, हादसे दा, सफलता दा, थोड़ दा, परेशानी जिनता, फिकर दा, अपने मांच कदी ख्याल ना लियाओ। याद रहे के जगत रचना विच ख्याला दी बादशाही है। सड़ा वड़ा फर्ज है के अपने ख्याला नू, अपने निश्चियानू दुरुस्त रखी है। क्योंके इना नहीं साड़ा अंदरला ते बार दा जीवन टालना है। तो अनू पविखदा जाओन वाले समेदा इस कार के फिकर नहीं होना चाईदा क्योंके तो अड़ा बीतर्या समा वाईगरु वर्गी चंगी नेक ते चेतन शक्ती दे अपने हात वेच्ये। ते उहो इसनू चला रहे है। तो अड़े जीवन दी असल सच्चाई एहो है। जाद इसनू निश्चे नल मन लोग ताएं तो अनू द्रिडता प्रोसाते शांती बक्षेगी। अगला लेक है। मैं कौन हां। अंग्रेजी जबान ते परसिद कवीते लिखारी मास्टर मैथ्यू आर्नॉल्ड लिखते हां के जिसनू ये पता लग जाए के मैं कौन है। उधे सारे दुख कलेश ते मुश्कला अपने आपी दूर हो जान दिया है। अपने आपनू जान ते नूपता होना चाहिद है के जिसनू अपना अपा लब पए उधिया सब मुश्कलां गोवाच जान दिया है। दुखा मुसीबता ते मुश्कला नू अपने जीवन तो दूर रखन दाये सुनेरी तरीका। के मननू टिकाओ ची लेओना ते टिकाओ दी हालत विच अपने मूलनू अपनी आपनू पचानना हर दुनियादार ते ग्रस्ती नू प्रेरेगा क्यो अपनी सुर्त नू अंतर मुखी करे ते अपनी असलियत नू पचाने। पर अफसोस है कि दुखा मुश्कलां विच किरे होई होंदे बावजूर्वी सानू अपनी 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 असलियत नू पचानन दा ख्याल नहीं आओदा। असी दुखां बिमारियां ते मुश्कलां तो बचनां तो चोन्यां, परेनां तो बचन्दा जो तरीका महापुर्ख दस्ते हैं उस तरीके नू वर्त देने। मेरी अकलुते परदा ऐसा ताने आंगया, मैं तो अपना ही आपना पचाने आंगया। अपने आपनू पचानन वाला पाप, दुख, बिमारी ते मौत दी पौंच तो उसे तरा उच्चा हो जन्दा है, जिवे के सागर्च गोते खांदा स्मुंदर दियानीक बलावां दे मूच जार्या पर्ष, जहाज वेच चड़के स्मुंदर ते उदे खत्रयां दी सब हमलियां तो बच के साई सलामत रण है, हर चरण सरण गड़कोट हमारे काल कंटक जमतिस नाब देदार, सिरी मती मेरी बेकर एडी इक था इस परकार लिख दे हन, अपने आपनू पचान, फिर वाई गुरू जी तेनू आपी बदी ते फते पौंदी जाच दसन गे, ते हिम्मत ते मौकावी बख्षन दे, सदारन पोर्ष अपने आप दांदासा, अपने कारुबार जापने दुनियावी है सियत अनुसार लगां दे, हर कोई आपनू उखु कुझ समय दे, जो क्यो दुनियावी तो औरते है, दुनियावी हर काम ते हर चीज विच कमियां ते उ उंतायां तो प्रबावत हुन दारेंदा, मिसाल दे तो औरते, जीमीदार किसान अपने कारुबार जो मौसम दियां तब दिलियां दार रेंदा, वेले सिर मीन वर्से जमी ज्यादा पया जाए, ता ओ दी फसल खराप हो सकती है, मंडीच पा कट हो जाए, ता किसान दी फसल आशर पहों दिया है, हर सदारन वपारी नू मुकाबले ते काटे दा डार रेंदे, तो उसो तेस डार दा असर होंदा रेंदे, इसे तरह हर सदारन लेखक नू डॉक्टर नू गविये नू ए डार रेंदे कि उदा कारो बार सदा इक को जया नहीं गय सकता, ते मंदे दिन चो कि में गुजारा करेगा। एक डाक्टर कोड़ों जिस्ता काम चंगा नहीं सी चलदा जद पुछया गया कि की तु अपने आपनों डाक्टर समय दारना है। ओ उत्तों डाक्टर पर विच्चु अंद्रों असलियत विच्च सिरी वैग्रुजी दा पुत्तर सी। पर ओ इस बात नूँ पुल चुका सी। ओ अपने आपनों वैग्रुजी दा पुत्तर होन दी असलियत नूँ पुला के अपने पेशे अनुसार अपने आपने आपनों दॉक्टरी समय ताते मन्दा सी, पर डॉक्टरु दे पेशे वेचो कमी जाऊन ताई है कि ओक कदी चंगा चले ते कदी मन्दा जावे, इस कार के ओक त डॉक्टरु ते उसता काम चंगा ना चलनदा, उधी अपनी पेशे वेचे सफल तादा रांग चड़ेया हुया सी, इवन्दा असल मक्सद ते असल पेशा, इक ऐसा इंसान बढ़ना जड़ा हर वेड़े अपने सिर्जन हार दी समझ ते गुणां दा प्रदर्शन करे, डॉक्टर दे ओप्रे ते आरजी पेशे वेचो नू अपनी असलियत परकाशनी चाही दी सी, नाके डॉक्टरी पेशे इस विचार ते डॉक्टर दा सारा द्रिष्टी को न बदल देता, उन्हें अपने पेशे च मुढ कदीमी असलियत हम हर के बालक दिया, खूबियां दे गुणा नू परकाश करन दी कोशिश रंबी, वाईगरू दे पुत्र होनत दे रिष्टे नू जड़ सी समय देयां सी देखांगे के साड़े अंदर ही पितावलो बक्षी बे अंत दानाई ते दूरंदेशी है, ते साड़े अंदर ही सब मुश्कला मुसीबतानू हल करन दी योगता है, डॉक्टर दी दृष्टी बदल नाल, उस्ती स्रिष्टी, उस्ते मान दी अवस्था ते उस्ते पेशे दी हालत बदल देए, वाईगरू दे बच्चे दे कारोबार जा पेशे वेच वेच वाईगरू जी दियां सिफ्तां अप्पे काम कर दिया हूं, जिसनो अपनी जिम्मेवारियां बोज पास रहिया हूं, तम कर दिया हूं, उसनो केवल अपने विचार बदलन दी लोड है, उसनु के वले समझन्दी लोड़े कि वह आप कौन है, अपनी विचार जांद रिष्टी बदलन लेई, उसनु अपने पेश्ये जां कारोबार वलनी तकना चाहिदा, सो गो अपने समी, अपने मोल सिरी वैगरुजी वल वेखना चाहिदा, ते अपने ते वैगरुजी दे सद जीवी ते सच्रे, पिता पुत्तर वाले रिष्टे नो जानना चाहिदा, तान्यवाद। अगला लेख है इच्छेया, इंसान इच्छेया दा पुत्ला है, इसने मानच सदा कोई न कोई खाहिश, कोई न कोई इच्छेया रह दिया, इच्छेया करके ही जनम लेंदा, इच जीवन इच्छया ति इच्छया ही जीवन है। जद इंसान दे मांदी गौन अल परताल करिये ता देखांगे के इस विच दो परकारदियां इच्छाओं है। इक परकार दी इच्छया ये परगट करदंदा है। दूसरे परकार दी इच्छया नू परगट करदंदा हौसला मेरी सेथ ठीक रहे, मेरी उमर लंबी होए, मेरा परवार सुखी रहे, मेरे पासे ना रुपया होए, जिस ताल मेरी जरूरता खुलियां पूरियां हंदिया रहे, मेरा सनमान होए, मैंनू जीवन दा कुछ पता लगे के दरसल जीवन की है, एक कुझे चामाहन जो के इंसान द गरिबी ते थोड नहीं चोंधा सबोँ अमीरी, खोशाली ते बे-महताजी, शर्मिन्दा ते जलील नहीं होनां चोंधा, सब्सक्श्च ते संमान चोंधा, ते जीवन सबंदी ये भी जानना चौनदा है कि जीवन की है, मौत की है, वाईगरू की है एहान कुछ कुई इच्छावान जो इनसान हमेशा परगट करदा रहना है तेना इच्छावान दी पूर्ती ले सारा जनम बतीत करदा है जेकर इनसान नुप पुछो कि जो इच्छा तु परगट प्या करदा है कि एहो तेरियां आखरी इच्छावान है कि तु एना तो इलावा ते एना तो अग्ये होर कुछ नहीं चौनदा तै इनसान चीजगेगा, प्याम तोरू ते अखेगा जी नहीं हो रगे की चौन है, इगोई पूरियां हो जानता लक्षु करें, पर जद इंसान दे मननू मजबूर करके पुछो के नहीं तैनू दस नहीं होएगा, के ना इच्छामां तो इलावा तेरे अंदर लुकी हो और की चौन है, तू निद्धाडग हो के दस, के तू की चौन है, म मैं सदा ले अपने परवार मित्रां दोस्तारों सुखी ते खुश रखना चाना, मैं सदा दी अमीरी ते पात्षाई चाना, ते थोड़ते गरीबीनू कदी देखना ने चाना, मैं सदा सब्कार ते बेमोताजी चाना, ते जीवन सबंदी पूरन ग्यान चाना हां, के एक की है, वाई ग्रू की है, मौत की है, इसे मन दी इस सारी इच्छानों दूसरे अकरांज असी इस तरह ब्यान कर सकते हैं, के इंसान दे मन दी लुकी, पर असली रीज जा इच्छाई है, कि उन्हों ऐसा सदीवी जीवन मिले, जिस विच बिमारी ते मौत ना होगी, ऐसा अमीर जीवन मिले, जिस विच दुख, चिंता, फिकर ते सोग ना होगी, ऐसा रोशन, जां ग्यान पर या जीवन होगी, जिस विच अग्यानता, गल्ती, पुल ना होगी, पुल दी सजा ना होगी, जा दिन सांदी लुकी होई इस रीज, जां खाईश वलते आन दे, ये ता स्व होगी, ति इलम उस इच्छ दा सानों कदी होई नहीं सकता, जो साड़े तजर्बेट कदी ना होगी, इıt्थी याद रहे कि सड़े मनूझ जिस अवस्था दा तजर्बाई ना होया होगी, ओ वस्था सड़े क्या सविच नहीं आ सकता, ति उस दिए ते इच्छ एmental नहीं उ नाम कदी सुने आई नहीं उन्हों अंब खांड दी इच्छा पैदा नहीं हो सकती इंसान अंदर पूरन सुखी ते सदीवी जीवन दी तुरों इच्छा साबत कर दिया हैं कि इन्हें कदी ऐसा जीवन जरूर बतीत किता हुएगा ते ओ जीवन नों किसे कारण गवा बैठा है ते मुड तरले प्या कर दा है कि उस नुके में प्रापत करां इस दुनिया चैसा जीवन इंसान नों क्यों प्रापत नहीं हुंगा इना स्वालां दे जवाब पूरब ते महापुर्खा दे खोजिस प्रकार देंदी है कि इन्सान ने अपनी पूरंता किते होर्थां गवाई है ते लब किसे होर्थां तो रहे है जिस वास्ते इसमों अपनी गवाची पात्षाई नहीं पई मिल दे जे कोई अपना बटुवा का अर्पोल जाये ते उन्हों बजार जाके लब्बन लाग पवे तपामियों हजारा वोरे बजार चो बटुवा लब्दा रहे उन्हों बटुवा इस करके बजार चो नहीं लब्बेगा क्यों थे ता बटुवा है यही ने जत्तक ऐसा पुर्ष मूड़ा पनेकार ना आवे ते कारा के बटुएनू लब्बन दी कोशिश ना करे उनू बटुए दा मिल सकना सम्भव है पूरब्ध महापुर्ख दस्देहन के अपनी सदीवी ते पूरण पात्शाही वल्द थालबन करके इसमू प्रापत करन पेचे मनुक सदा सफल रहेगा ते अग्येनू सदा इसलिए सफल रहेगा क्योंकि जिधे पूरंता प्यलब्ध है उथे सदीवी पूरंता है नहीं ज्यान इंदरियां दे जरिये पास रही सारी दुनियां चिन चिन बदल दे रहे हैं ऐसा कोई समय नहीं जिस्च के नजरों दी दुनियां चे लखां तर दिलियां ना हो रहे हैं। एक अवस्था अच कदिना रेन वाड़ी ते पल-पल बदल रही दुनिया विच्चों सदीवता लबणवाला इसकर के निरास रहेगा, कि इते सदीवता है यही नहीं ना हो सकती है, मानचा इंद्रियां दे जगतवे चिन पंगर ते आरजी चीज़ां ही नजराओं दिया हना इते कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसनों सदीवी क्या जा सके, तो फिर सदीवी जीवन खेडा इंसान नों कि तो मिल सकता है, जिसनों लबण ने इंसान किते ते किमें तलाश करी, इस ता जवाब आत्मक अद्रिष्ट मंटलां दे पूर भी सायंस्तान दस्तिया, कि इंसान न एँ सदीवी पाद्शाय किथे गवाई है? पूरप दे महापुर्ख दसनीःहान कि एँ सदीवी पाद्शाय इनने अपने अंदर दी अध्रिष्ट मंधलां ची गवाई होवे, उसमों द्रिष्ट वान दुनियां ची लब सकनार सम्बगटू, एँ सदीवी पाद्शाही इंसानों अद्रेष्ट आत्मक मंडलां विछ लब सक दियों। ए अद्रेष्ट मंडल हर इंसान दे अपने अपने चाती मारन विच नामदा ब्यास बड़ा पारी सहायता करता है। इवास ते पूरब दे सब तरम ग्रंथा ते खास कर सिरी गुरू ग्रंथा विखे अपनी सदी ते सची पात्षाय प्रापत करन लई। नाम दे आसरे अंतर मुखी होन ते बड़ा जोड है। बाहर टोंड विगुच्ची है करमें वस्त सुथाई। मनमुख हो में करम उसी गुर्मुख पल्ले पाई। जिन्नी आप पठाणें करमें महल सुथाई। आप पठाणें कर्वसें हो में द्रिस्नां चाई। अगला लेक है अपनी तकदीर आप सवारों। अपन हथी आपन अपन अपे ही काज सोवार्य। जीवन एक संगर्ष है जीवन वेच कुछ प्रापत करनली सार यानु मेनते यतन करने गन्दे हन। अंग्रेजी दे का खाणा अनुसार बहुत काट व्यक्ती अजय हुन्दे हन। जड़े चांदी दा चमचा मूंच लेके जम दे हन। अजय लोकानु वी किसे न किसे पदर उते जाके मिनत करने प्यंदी है। क्योंके स्यानी आक दे हन। के वेले बैठे यांदे होई खूभी खाली हो जान दे हन। ये वी वेखन चाया कि कुछ अपनी हिमत नाल सफल्ता दियां सिखरानू चोल दे हन। ते कुछ पहले डंडे उत्ते बैठे दूजयानू वेखके चूर दे रन दे हन। अजय व्यक्ति अपने आपनों तसली देनली किसमता सहरा लग दे हैं इना अनुसार सफलता किसमती देन है यह आम आख्या जन्द है कि जी ओता किसमता ता नहीं है मिट्टी नुवी हाथ पॉंदा ता सोना बन जन्द है कुद्रत ने हर मनुखनों शक्ती रूपी तक्ती बक्षी है जिसुत्य मनुख आप अपने करम लेखना है करम करंदी शक्ती लगपग सार्यांची कोजी हुंदी है पर कब करम करंदी इच्चा मनुख दे अपने वासुंदी है जेडा मनुख करम करंदी शक्ती दी पूरी वर्तों करदाया ते लगन आल मेनत करदाया सफल ता अपने आपोदी कदम चुम दिया अजेया मनुख अपनी हिम्मत नाल रेगे स्तानु वी गुल्जार बना लग़े टीच्चा अजेया उदोई हो सकदाया जेकर मनुख दा जीवन प्रती कोई टीच्चा होएगा ओ मुसाफर ही अपनी मन्जिल उते पुझदाया जिसनों अपनी मन्जिल दा पता होवे तक कोशिश केतेयां रस्ता जरूर मिल जानदाया जेकर सबर सबूरी करके रुखी मिसी खाके गुजारा किता जाए फिर उचिया उडाना लई यतन नहीं किते जानदे टीच्चे तो बिना जीवन दा पतवार रहत बेड़ी समान है जेस दी गती दे रुख लेरा उते निर्बर करदा है टीच्चे ती प्राप्ती लेही मनुक मिनत कर बाया है जे या मनुक सफलता तो कब्रों दाने सो वो मुड मोड वो देरी शक्ती नाल यतन कर बाया है ये आखिर अपनी मंजल उत्ते पोजही जानदा बिना करम कीतियां कोई प्राप्ती होई नहीं सकती उड़्दम टीच्चा ती स्वय प्रोसा हन्दे होयां भी सफलता ओदों प्रापत हन्दे है जे कर मनुक उद्दम करई जिवे पक्षे राईं हवा उंधी है उसे तरह उद्धम नल दौलत कमाई जा सकती है उद्धम ही मनुखी शकती है आल सी कदे अपनी मनजल उते नहीं कुछ सकती जेढा आज दागाम कल उते चढडा है उदागाम कदी पूरा नहीं होदा क्योंकि कल तक दियोंदी नहीं, जेकर खेत विच वत्तर है ता अजी बिजाई करनी ज़रूरी है, कल तीक वत्तर सुक जाएगा, तो सुकी तरतीच बीज नहीं उग्या कर दे, स्वक्ते उठके जड़ा त्यार होके अपने काम उते नहीं जन्दा होदा काम पूरा के में हो सक हार तो प्रेवना, कई वार असी हार तो कब्रा के मैदान छड़ जन्यां, असी ये मन लन्यां के टीची उते पुजन भी मेरे कुल समर्था ही नहीं, इस करके उद्धम करन्दा कोई लाग नहीं होएगा, संसार विच शायदी कोई अजया व्यक्ती होएगा, जीनी हार दा म ना वेख्या होए, हार तो कब्रा आने चायदा, सगों इस तो प्रेवना लेने चायदा, संगत दा आसर, मनुखनू हिमती ते उद्धमी बनान वेच संगत दावी चोखा योगदान है, संगत दा आसर ज़रूर हुंगा, जेकर संगी साथी हिमती ते मेंती होंगे, वो मत करन वाले दा हमेशा विरोध करने ले जही साथियां दी संगत नहीं करने चाहिए दी हमेशा उना साथिया नाल दोस्ती करो जिना भी पड़ाईच दिल चस्पी है ते चंगी आत्तां दी तार नी हन बुरी संगत बुरियां आत्तां ले वी जिम्मेवार बन दी है जिना कार मनुख बेकार ते नकारा हो जानदै। हमेशा चंगी संगत करने चाही दिये। चंगी संगत तुँभी प्रेर नाते उत्षा मलदै। जिस सद्गा मनुख नविया पुलंगा पुटन भी हिम्मत कर सकते। मौक्के दी पकड खुण्जिया समा ते नदीदा पाणी मुड ना आवे हत इए मन्नी होई कहावत है। कुद्रत जीवन वे चग्ये वतन दा मौका हारीक नूपरदान कर दी। जेडे मनुख उस मौके नूँ पकड लेंदे हान। वो अपनी मन्जेलो ते पोज जान दे हान। मनुख नू हमेशा त्यार रेनां चाई दे तां जो मिले मौके नूँ पकड लें जाले। अजे आ उदवें हुन्द जेकर मनुख विच दूर दी सोच होवे। जेड़क केवल अज बारे ही सोच दे हो शायद बहुत उन्थी नहीं कर सकता। जीवन वेच उन्थी उही मनुख कर दे हान। जेडे कल बारे सोच दे हान। अजय मनुख मौके दी उडीक चिरन दे हान। ते मौका मिल दे हैं उसनू पकड लेंदे हान। खत्रे सेहेडन दी हिम्मत जीवन वेच उन्तीले जरूरी है कि अग्यवदे आजाले। अन्जाने रहां उते टुरनले थोड़ी हिम्मत चाही दिये। जेकर मन चेहो डर बैठा होवे कि अग्यपतानी रस्ता के ओजा होएगा ता मनुख अग्यवदन दा होसला निगार सकता। ओता किसे उडीक ज इक थांखलोता रहेगा कि कोई होर अग्यवद जानवळा आवे तांजो ओदे पिछे पिछे टूरेया जा सके। अजै मनुख सहारे दी उडीक वेची चुखा समांगवा बैठ देगा। पाणी विचे ठिल्लेया इन नदीनू पार किता जा सकता। कंडे बैठ या नदी दे दुजे पासी पुजणा मुश्किल है। जीवन विच त्रक्की लेई खत्रे सहेडन दी हिमत हूनी चाई दिया। पर एक खत्रे हर तरानाल सोच समझ के सहेडने चाई दी है। बिना सोचे समझे कीता काम कई वारा सफलता दा कारण बन दा है। सोची समझी चाल रही ही बाजी जित्ती जन दी है। सोची समझी चाल रही खत्रे सहेड़या ही सफलता मिल दी है। हिम्मा तते लगनाल सोर समझ के किते यतन हमेशां सफलता दी कुणजी सब सिद्ध होई हल। अगला लेक आतम विश्वास मन अंतर विश्वास कर्मानेयां करणहार नानक इक जानियां हर एक इंसान अपने आपिट एक वक्री शक्सियत है मनुखनू दूज्यां दे मुकाबले अपने आपनू कदी भी कटिया जरकम जोर नहीं समिरान चाईदा हर मनुख वेच कुझ ना कुझ विश्येश गोण होंदे हन जेकर मनुखनू इस गलोते यकीन हो जाये ता उस वेच आतम विश्वास मजबूत होंदा जीवन विच सफलता बहता करके आतम विश्वास ते निर्बर कर दिया जेस मनुखनू अपने आपोते प्रोसा नहीं ओधे इराद्धे कदे पुखता नहीं हो सकदे ओ फैसले लेन तो चिजगदा रन दैते कदे भी पूरे होसले नाल किसे कामनू हाथ नहीं पासकदा स्वय प्रोसेदी काट वाड़े मनूख हर थांच चिजगदा शिकार हो जान दे हन अति ओ निर्ना लैन दी चटपट हिम्मत नी कर सकदे जिस कारणू जीवन दी दोड़ चे दुज्यां तो पिछे रहा जान दे हाँ हर वेर ओ सोच दे हन एता मैं भी कर सकदा सी एती की ता मैं चे जक चे जक बेच पिछे रहा जया अगली वेर मैं जया नहीं होन दे हाँगा पर जदों अगली वेर आउंदी है तो फेरो ही हाल हुनदा आतम विश्वास एक दिंच नहीं बाण जान दा सगोवे ता बचपन तो ही जीवन दा अंग बन दा आतम विश्वास एक बैंक वांग हुन दे है जवे हार मीने थोड़ी थोड़ी बच्चत करके मनुख अपनी पूंजी कठी करदे है एवे इन निक्या निक्यां सफल तावां दे अनुबवी मनुखी दिमाग विच जमा करदे जानां चाईद है एवे इन निक्या निक्यां सफल तावां दे अनुबवी मनुखी दिमाग जमा करदे जानां चाईद है एपूंजी आतम विश्वास दा अधार बन दिये जदों वी कदे फैसले दी कडिया वे हमेशां सफल अनुबवां दे खाते विच्चों लोडीन दी हिमत प्रापत करने चाईद है खाते विच्चों ओधोईं कुझ कड़े आ जा सकता जे करूस्ट कुझ जमा कित्ता हुए निराश अनुबवांनु पोल जानां चाईद है उनानु कदे वी यादा दा अंगनी बन देनां चाईद है इस खाते विच्चता हमेशां सफल अनुबवी जमा करने चाईदी हम तान जो लोड वेले उनादी वर्तों केती जा सके इस खाते दी पर पूरता ही आतम विश्वास दा आधार है ये थी कुझोना सूलांद वर्णन किता जा रहे है जिना रही असी अपने खजाने नुपर पूर कर सकदे स्वैप रोसे दा जीवन जी सकदे ये दसना भी ज़रूरी है कि आतम विश्वास को ये जई शक्ती नहीं जड़ी केवल कुझ को मनुखा दे हिस्से हों दी है ये ता जई शक्ती है जिन्नों हर इंसान कोशिश की तियां प्रापत कर सकता है बच्चत दियादत जेकर असी अपने खातेच कुझ जमा नहीं करवावांगे ता फिर लोड पैनते हो तो कुझ वापस नहीं लै सकदे जीवन दे सफल अन्बवां दे खाते विच हार रोज नेम नाल कुझ न कुझ ज़रूर जमा करना चाहिए सफलता पामे छोटी होवे पामे बड़ी हार इक दान्बव लाब दाए खुंद होली होली इस खातेच जमा पुझ इननी हो जाएगी के घोर लोड समें का मा सकेगी जेस मनुख देखाते चोखी पुन्जी जमा हुए उन्हों कदेवी कब्राट नहीं हुँदी के को दप वेक सुरख्यत हुँदा इसे तरह जी देखाते चंगे अन्बवा नल पर पूर होंगे उह हर स्थिती पर उसे ते हिम्मत नल मुकाबला कर सकेगा एह हिम्मत ते पर उसा आतम विश्वास्ता अधार लगन ते दिल्चस्पी किता कोई वी बुराजा चोटा नहीं हुदा किते विच सफलतादा राज है उस विच लगन ते दिल्चस्पी लेड़ी अपने कामनू कदे भी कटिया ना समझो हर कम दी ते हर कमे दी अपने महत्ता हुंं जदू तीक इस महत्ताँ नू समझयाना जावे मनुख अपने किते विच सफल नहीं हो सकते ते नाइईउंदे मन विचचँ हीन तादा पाव निकल दा हीन पावना मनुखी विकास देरा चिकतरना वोड़ा है जेकर बच्चे दे एम ते आन्वेच काट नंबर आजां तो नुँ अपनी ल्याकतो ते शक्खोन लगतेंदा है आम कारके सारे बच्चेयांदा दिमागी पदरिक कोजयां ही हुनदा है फरक केवल मेनत जांपडन दे टांग नाल पेंदा इस कारके पूरी लगन ते मेनत नाल पड़ाई करने चाई दिया पूरी मेनत नाल की ते यतन जरूर सफल हुनदे है आशावाद सानुकदेवी निराशावादी नी हुनाँ चाई दा अपणे अंदर हमेशा आशावदी केर्ण चंक दी रखनी चाई दिया आशावादी मनुख हिम्म तते स्वयप्रोसे वड़ा हुंदे ओ हार बारी नहीं सबो हमेशा जित बारी इंग सोच दे निश्चा की तियाईं जित प्रापत हुंदी है मनुखनू अपने आपनू कदीवी कटिया नी समझना चाईदा इस करकी हर नमे दिननू आतम विश्वास नाल शुरू करू मिलन सार्ता मिलन सार्ता मनुखी रिष्टियां दी सफलता दादार है इक कजया गोणें जिड़ा की रोजाना जीवन चु चुखा सहाई हुंदे मिलन सार्ता स्वेप प्रोसियते चोखी निपबर करू जिना विच आतम विश्वास हुंदे धू जयानू मिलन तो करनी नहीं कत्र हूंदे सबो बड़े प्रोसिनल दूजयानू मिल दे हां इनसान नू वत्तो वद लोकानाल मिलन दे कोशिश करनी चाहीझ है इस नाल निरा आतम विश्वासी द्रेड नहीं हुंदा सवो ज्ञांच वद्धावी हुंदा ते मनुखी रिष्टे मजबूत हुंदे हैं वत्तो वद लोकानू मिलन दा यतन करना चाहिदा लोकानू मिलके उनानू समझेया जावे हर मनुखच कोई न कोई खूबी हुंदे है जिस करके हर इकनू मिलना दिल्चस्पी पर यह हुंदा हिम्मत तते हौसला रोजाना दिन शुरू करन समें उस दिन करन वाड़े कमादी सुची बनाओनी चाहिदा बच्यानों विशेश करके अपनी पड़ाई बारे फैसला करना हुंदे हर दिन इस यकीन नाल शुरू करना चाहिदा कि नोट कीते सारे कमानों पूरे करना है कई वरस ही किसे कमनों इसे करके हाथ नहीं पौन दे कि जेकर सफलता ना मिली तो दुजे की कहन दे इस सोच तो अपने आपनों पासे रखना चाहिदा जेकर काम शुरूई ना किता जाए तो फिर सफलता अपने आपता मिलनी सकदी ओधों ती कोई प्राप्ती नहीं हो सकदी जदों ता कुसनों करन दा होसला ती हिम्मत ना होले अपने आपनों किसे तो काटनी समझना चाहिदा जेकर दूसरे सफलता प्रापत कर सकदी हम तो तुसी क्यों नहीं तो अड़िविट की कहा दे दूजियां दी सफलता तो प्रेवना लेके आप भी हम्मड़ा मारना चाहिदा ता जो तुसी भी प्राप्ती दा निग्मान सको चाह तेरा जित्थे चाह होवे उत्थे रस्ता निकली आँगा जेकर मंच लगन पे खाश होवे तो मुश्कलां देखा लब ही पहंदी हम्म हर कम इस निश्चेनल शुरू करना चाहिदा है कि जेकर मैंनों कोई रस्ता ना भी मिले आता नमा रस्ता बना लवाना प्रंतु सफलता जुरूर प्रापत करना है हमेशा मंच यकेन होना चाहिदा है कि मेरे विच ओ शक्ती है जिस्ती मददनाल मैं सफल हो जामादा जेकर इक रस्ता बंध हो जाए तो कोई ना कोई होर रस्ता जरूर होंदा है इस करके रुखन दी थान दुजे रस्ते दी पाल करने चाहिए जीवन दलेरी ते हिम्मदा नांगा लगन तो बिना कोई प्राप्ती नहीं हो सकती जेकर अपने आपोते प्रोसा होगे ता तुसी दुनिया उत्ते प्रोसा कर सकदेओ निश्चे ते आतम विश्वासनाल शुरू के ते काम चे जरूर सफलता प्रापत रंदीद अपने आपोते यकेन करो एप्राण करो कि तुसी एक काम जरूर करने तुसी ये काम कर सकदेओ, तुसी ये काम करोगे, कि कोई जई ताकत नहीं, जेडी तो अड़ा रस्ता रोक सके। काम तो जी ना चराओ, ये वी सेवाई है। जिनना मजा अपनी सीट दा काम करनच है, उनना काम तो जी चराँच नहीं है। किसे ठीक ही क्या है, it gives you more happiness when you are overworked than when you are underworked. अज अफसर छुटी ते है, मैं क्या मैं भी कारदेचार कामी करला है। बस मैं हुने ही दफ्तर हाजरी लवाती आया। मुरके सारा दिन अपने ही काम करना है। नौकरी करन वालेयां तेवना दे संगी साथियां ले उप्रोकत वार कोई उप्रे नहीं है। पावे हाली आवानी उत्या पर बहुते नौकरी पेशा लोकाने आपनी होर तंदे रंब किते हुए हैं। तेवना दा सारा तान पेत्यां अपनी कारुबार चलान चीह हुँद है। जेडे लोकान दा कोई होर किता नहीं है। वी दफ्तरी समय चुवे ले रंच खुशी मैसूस कर दे हैं। किसे काम दी जिमेवारी अपनी सेर ना लेनी। शिफ्टिंग रिस्पोंसेबिलेटी। नमा काम आपवे ते मुथे वाट पोणे ते काम तों पजण दी कोशिश करनी। जिनना काम क्या गया है उन्ना ही करना। नौकरी पेशा लोकान दा सुबा बणदा जा दे। आओ अपनी ड्यूटी नू गुरू वलों बक्षी सेवा समझ के करिये। तन्माद। अगला लेक मत पेद किमें दूर करिये। एतवार नू जाद लोक टेलिवीजन द्वाले लगे हुन्दे हम तकुझ नौजवान वीर रलके। गुरू शबद्धियां विचारां इतिहास कविता ते फिर नमे सिंगानों किस्तरा सिखीवल पिरेरेत करियें। आद विशियां ते खुलियां विचारां हुन दिया हम। गिर्ती दिन दोनी रात चौनी निदी गईती 21 सालां वेच्ची नौ थामादे क्लासान लगणियां शुरू हुगियां। इक लाइब्रेरी तार्मिक। इक बुक बैंक स्कूल दी पड़ा इस बंदी के ताब्बांधा। आद कई गतिविदियां वेच आलू हुगियां। पर गुरू साइब्र जी दा पाणा जया वाप्रेया के दो नौजवान आगू वीरां दे आपसी मात पेद हुगियां। इक दुजे दी पेट ते तोम तान लगणियां शुरू हुगियां। दुजे वीरां वेच संभावत लड़ाई जमवांड दियां क्यास अराईयां लगण लगते हुगियां। एक ही वाई गुरू जी असी ताब पंतक सिवादा बीडा चुकियां सी। जेत्ता आर्मिक बंदेवी इस्तरा लड़न लागते हैं ता फिर तर्मदा की लाभ। एमवी पखंडाच क्यों कईये। मन बड़ाव दास्ते चिन्तत हुगया। हां गल चेत्ती आई उस दिन ज्यानी जीने कथा कर दियां क्यासी। जद्वी कोई मुश्किल आवें कोई शंका प्यादा हुगया। तस सिरिगरू ग्रंद साब जी पास आके प्रेम सैत नविर्त करवालो। कुछ देर शर्दा सैत पाठ कीता ते साच मुच जवाब मिल जया। हुए कत्तर मिलो मेरे पाई दुविदा दूर करो लिव लाए। वाजी वाजी गुरू साहिब जी ता जी में सब कुछ जान दे ही सन। एन जी हो जाई साड़ी अवस्था सी बिलकुल हो जी जवाब देता। जादवी दुविदा पैदा हो जाए। एप आई जनू कठे होके बैटो ते फिर अकालपुर्खनल लिव जोड के दुवदा दूर करो। बस जी फिर कीसी नौजवान वीर राल बैटके। गुरू साहिब जी अग्यारदास कीती ते फिर उप्रोकत शबदे अर्थपाव ग्रैन कर दे होया। अकालपुर्खनल लिव जोडी ते दुवदा ने अपनी अपनी थाई सोच्या। मैं दुजे वीर जी दी गल सैजनल सुन्नियां ते फिर जो ठीक होवे उनू मनन शर्मोना नहीं, हिटकना नहीं सबु अपनी गलती सुधार मिलें। दुवे अपनी अपनी जगाते ही सोच दे हम ते फिर जाद मांदी अजयी अवस्ता होवे ता फिर विचार किने न मिल दे। कुट जफी पायवने ते फिर हर तरांदे मन मुटावदा गली बाती हाल कर लियाने। इननाई नहीं सगों अगों लईवी ए गल अपनी सबाली पक्यां कार दितियोंने। कि जदवी किसे वीर दे मांच कोई शंका प्यादा होई आपसी मतपेद हो जाए ता बजाए कि किसी होर पासे जाके निंदा चुबली करने। ते अपने मांदी पड़ास कड़नी, दोमें वीर मिलके बठो और दास करो ते फिर सैज नलिक दूजे दियां गला सोन के सुला करो। जे तार्मिक मारग ते चलने आते फिर मन मुखा मांग लड़ना ठीक नगी। होर ता होर गुर्सिखी असूलां दे इननी द्रिडता होवे कि दुविदा प्याण दी सूरत विच वड़ावीर सोचे के चालो चोटा सी उस पसो गलती होगी। पर मैंनू ओधी गल सुनने चाहिए दिया है विचार ना चाहिए दिया ते फिर जे हो सके ता उनू समझना चाहिए यहों ओ छोटे वीर नू समझा अन्तोर पवे। दुजे पासे छोटा वीर भी गुर सिखी यह सूला ते न द्रेड होगी। क्यों अपनी थां सोचे वो मेरा वड़ा वीर है। फेर की होया जे उसको ऐसी गल कैदती हो सकदा मनू को लेखा लगा होगी। एमें बैठे चिंताना लावां ते चाल के वीर कोड़ो माफी मंगलना। निमया कोई हत्तक ने उंदी। इन जो वड़े वीर पासों माफी मंगलनी तोर पड़ी। एउं दोमें वीर अपने अपने करों एक दूजे नल मिलन तोर पैंड। ते रा विची आ मिलन। साच मु खंजा पड़न ता की नहीं। सोगोई ना राही सफलता वी प्रापत कीती गई है। सिटा एही निकलिया कि आपसी मत पेद गल्त फैमियां ता पैदा हुं दिये रहनी हैं। जे दोमें ते राही कतानी इकलो तिया रहन। ता फिर सुला के थे मन मुखां दी गल हुवे तक कईये सोजी नहीं। पर गुर सिखा लई पहले पोड़ी ही हो हो सबना की रिण का दी है। फिर क्यों ना निवके गल बात राही या सूला दी कसवट्टी ते सुला के थे जाए। ते निकी निकी गल नू पहाड बनन तो रुखिये। ता हैं यासी सरबादे पले दी मन्ज जिल तक पड़ सकाने। ताम यास। अगला लेख है उक्खी कड़ी आवे तांक की करिये। जीवन मारगच विचर देयां कदे हर्क ते कदे सोग बढ़े इंग रंदे। कदे असी बड़े खोश होने हैं। कदे मुर्जाय मुर्जाय ते उदास। कदे असी निंदा ऐसी अवस्था हर मुनुख दे जीवन चौन दिया। जीवन आई सोग जां दुख दे ओके पलानों में तौन लेए। कुझ नुकते हैं वान तला गुर्दवारे जाना। उदासी ते निराशा दे पलांचकार बैठन दी था आसी किसे नेडे जा दूर दे गुर्दवारे चले जाए। तावी मन हलका हुंदा। गुर्दवारे जाके गुरु साब नल अपने मांदी काल सांजी करनी ते अरदास करना गुरु बोड़ी करना। गुर्दवारे साई विखे लंगर जोडे अलिसका यादी सेवा नालवी मांदी मेल तो पेजा दूर जद असी उदास सो ये उस विड़े बजाए के काच मंजेनल मंजा हुए सो वो उठके बार किसे वीर देका चले जाए। पहला जद कोई विमार जाओ दास हुंदा सी ताद पुरातन बज़र्ग क्या कर दे सन के जा किसे गुर्षिक नू मिला। जदों दूखच कबराया वनों किसे चड़ दी कलावले गुर्षिक नू जाके मिल दाया ता मिलन सार गज के फुट बुलाई फते नाड़ी अद्दा दुख न दूर होया जापदाया। जद ऐसे गुर्षिक नू मिल देया ता उचकोटी दिया पंत तक ते सद गुना दिया विचारा हुं दिया हां। जिस नल अपन चड़ी कलावल लेजर। तीसरा जेकर उपरोकत कारज ना हो सकन ता सी खरीददारी करंदे बहाने किसे बजार विच भी जा सक देया। इंज भी साड़े ओखे पड़ बेतंच कुझ रहत मिल दिया। जेकर किसे कारण वासा सी बार किते भी जा न सकीए ता कार विची करके एटली के कारज कर सकते हैं ताँला पार करना सरी सोखनी साब डीदा पार करना लमनो फ्पनूशांती मिल दिए जा नुकacsा पर यहारंद है। जे कार विची रिवर्भरान साब जीदियां सेंचिय हों ता शैज कार करने मन ना सेसा समापत हुन ना कें सेसे सांचार हु याद रखना चाहिद है कि दुख दे पल सदा नी रहन दे अपनी सोच नूँ सारू पासे वन लोना चाहिद है ते मननों समझाना चाहिद है कि सुख दा समा वी आएगा ते दुख दियां कडियां वी कटियां जाँगी केंदे ने कि जे बंदा जीवन प्रती अपना द्रिष्टी कौन बदल लए ता ओदा जीवन ही बदल जाएगा इक अंग्रेज विद्वान ने ठीक ही क्या है Change your attitude and your life will be changed मिसाल दे तौरते जैसी अपने जीवन नों दुखी, निराश, कमजोर समझ दे रहे हैं ते फेर हुणे नूँ खुशी आसवन ते बल्वान समझन लग पई ये यकेन मननों कुछ समापा के जीवन सच मुछी यें हो ही जाएगा ता निया अगला लगू लेख है गल्ती पच्चतावा ते चूर्ण पुल्लन अंदर सब को अप्पोल गुरू करतार जे कोई दावा करे के उन्ने जीवन विच कदे कोई गल्टी नहीं केती जाब उन कदे गल्टी नहीं करेगा ता ये गल्ट होएगा सिरफ ते सिरफ करतार प्रभू भी ये पउल्ल हैं बागी तो सब कोई पोल लण अंदर है हाँ एक गलती तो सिख्या लेके उधी पुन्रा वर्ती ना करने ही समझदारी है ते बार बारी की तरा दी पोल किती जाना मूरकता है ना समझी है जो कम जानवुज के गलत किता जाएगा उसले पश्तावा सिटा निकलनते ही हुएगा पावजद गलती करके मार पाएगी बुद्नामी होएगी ता ही पश्तावा होएगा जे लाब होया ता पश्तावा नहीं सुगोमान होएगा पर जे कम अन्जाने विची गलत हो जाए कोई फोल हो जाए ता चाट पश्तावा होन लगेगा पच्तावेद अलाबी है क्यों गल्ती दुबारा नहीं हुँँगा। जे मन द्रिड रहे तां। गल्ती ते पच्तावा करके सिख्या ना लेणदी वस्थावेच। फेर फेर कीच बुडाही वाली वस्था हुँँगी है। पच्तावेदी हालच बंदा कैतरां दे संकलप मन्चिलनल्ड एवी संकलप विक्विच उदा साथ दिन्दे हुँँगा। गल्ती ते पच्तावेद वाद मांदी खोर वस्था है। चूरना गल्ती साड़े वास्तोबार है ते पच्तावेदी आग इनू साड़ दिन्दे है। पर चूरना एक ऐसा सुल्ग दा कूला है जो निरंतर दुख दिन्दा रन्दा है ते एवी पता नहीं कद दुबारा पामबड कैदा कर दे। चूरना दुख दी सिखर है जो निश्चे नुकसान दे है। जाद असी पच्तावे तो सिख्या लेही लेही का फिर एक तार चूरंदा कोई लाग ना। तानुवाद इर्खा के में करिये ए अगला लेक है। इंसान नुँ रोटी कपडा ते मकान दियां मुडलियां लोडाओं वी शायद इस हद तक दुखी नी कर दियां। जिन्नी इर्खा। कामक्रोध लोर्मों हंकार वर्गे पंजे विकार। पहला है इंसान नुँ आत्मिक तौर ते कान्ये वर्गा कम जोर बना दंदे हैं। उत्तो इर्खा वी गड़ी ते लद्धी चड़ी अंदिया। इर्खा दी सब तो वड़ी विशेश्ताय है के हार थां ते पाई जन दिया। पामियों विद्य खेतर, जा तार्मीक, राचिया, जा स्माजी, खेटदा मैदान, जा दफ्तर, बैंक जांक चैरी, गल की इर्खा दी हार थां चोदर बनी हुई है। खास करके अपनी कित्ते वालेयां विचाड़े इर्खाव देरी हुई है। जिमें कुत्ता कुत्ते नुँ वेखे नी सुखोंदा, ओमी इकको पेशे वड़ा एक दुजे नुँ देखके वद फोल नहीं सकते। जे तनखा पदवी आद इकको जिया हुँँ, ताव दुजे दे कपड़े चाल ता आले थु ताके दुजे दे चंगे सुबा तो वी इर्खा करन लागतें दे हुई। फुलाणे दा सुबा मेरे नालू चंगा क्यों है। जिन्दगी देड़े वड़े सफर विच्चों एक जां दो दिन दी गलता दूर सफर दे कुझ कंटियां वेच थोड़े चेरलाई। मिल बैठे लोक वी इक दुजे नाली इर्खा करने शुरू करनें दे हुई। इर्खालू हमेशा दूजे नू निमा दिखोंदी कोशिश करता। जे इन्ने नाली गल बणदी हुंदी ताउवी कुझ नेई सी। पर इर्खालू ता दूसरेली खाय्यां खोदंदा यतन करदाई रंद। हर विळे से उल्जन वेच्ची फस्यारंद। केक्केमें दूसरे नू मात पावें। इसे कुझे यतन वेच्च वो अपने ले खूद यार करलंद। इर्खालू दी जद चारे खाने वा नहीं चाल्दी ता उदे अंदर इर्खा दी जम्मी मेल गुसे दे रूपेच अपनी कारवळी बच्चे जन्दोस्तादे निकल दी हैं। उदे माननू चैनी ताद पैंदा जद अपने विरोधी दी चार थावांते निंदा गार लंदा ज़ा उन्नू रज के गाणां काट लंदा। इर्खालू उस वेले साड बाल के काड़ा हो जान्दे जद उदा विरोधी केसे कामच सफल हो जाए। ज्याओधी केते परशंसा हो जाए। इर्खालू ले सबतो वधिया देनोई होंदा है जद उदे वेरीदा केते नुकसान हो जाए। ता उक केसे मुश्कल चफास चैन अपड़े मान्च चुपी इर्खानू प्रविटाउन तों संकोच दा इर्खालू उत्तो उत्तो वड़ा मिठा बोलन्दा यतन करदा। थाएंकु थाएंपले दिवी गाल करदा। पर हुन्दाय पूरा आस्तीन दा साथ। अमेश अप्पेट पिच्छे चुरी खोब बंड़े इत्यार। इर्खा करणवाळे लोग कदी कदाईं दूज्या नपलावी करदन दे हन। इर्खा दे हतकंडे बहुता चेर काम्याद नहीं हो सक्ड़ी। यदा अंतम फायदा दूज्ये नुई हुंदै। इर्खालू काटे दाई वपारी बंड़े। जित्थे इर्खालू अपना सारा जोर दूज्ये नू निमद खौणची लगादन दे हन। ओथे दूज्या अपने आपनों होर चंगा बना अंदा या तंगाला। कुझवी होवे इर्खालूआनू एक गल्स पस्ट तौर ते समझ लणी चाई दिये कि इर्खा करनाल अपना खून सकौन तो लावा उँ होर कुझ नी कार सकरे। इक विद्वान दा कथन है के दूसरे नू थले डेगन दी था आप उच्चा उठन दी कोशिश करो। इस तरह ही इर्खा करिए ता नू आत। अगला लेख है टकरा तों बचो। कत चक चक औरन समझावा चगर किये चगरोही पावा। अज देश योगुच ज्ञांच तेजी नल वादा होया। ते नमी पीडी ने संचार साधनादे परभावनू उदेरे कभूलिया। इसे कारणोनादी यां कदरां केमताच तेजी नल तर देली आईया। माप्यां दे विचार ते कारदा महालोनानू कुराणा लगदायते उपच्मी परभावीट अपने आपनू अगां वदू ते अधुनी की युग दे बच्चे समय देहन। बच्चेयां दे वड्यां दे विचारां विच कार फरकार रहें जिस कारण टब्रां विच टकरावद रहें। बच्चे माप्यानल बैस करदे हन उना दी सला मननतों इनकार करदे हन ते वो समय दे हन के वो पीडी दा फरक है असल च जेया नहीं। काल ते मुकाबले देस दौर च लोकी अपने बारेवदे रिसोर्चन लागते हन। मैना मानूदा पूद हार्थां व्यातक है। समाजेक कदरां कीमता दे टुटन नाल। मुनुखी रिष्टेयांच तिरेडा ओन लागते हन। अख दी शरम ते रिष्टे दी सांज दा परबाब बच्चेयांच काट रहे है। संयोक्त परवारां दे टुटन नाल। बच्चेयां ते माप्यां विच का टकरादा वाता वर्न हर पासे बनदा जारे है। मत वर्गी शैरी परवारां विचेस ता परबाब दे रेद पर तक है। इस विच कोई शाक ने के टकरा ता मुढक तीम तों ही हुंदे रहे हैं। पर ओधों ये बहुत का तक सिद नहीं सांग। समाज वेच ते परवार वेच बजुर्गां दी इस्जत किती जांदी सी ते उना दे सामने बोलन दा होसला काटी किता जांदा सी। उना वलों की ते फैसले नुआम तोर ते मन लिया जांदा सी। पर हुन हैं, जदो के संग्युक्त परवार तुट रहे हैं तो स्थिती बदल दे है। आर्थिक बोज दे स्ताय शेरी पती-पत्नी दोवें काम कर दे हैं। थाम्दा बोज बच्यांदी सामसंबाल ते कारदी देख पाल टकरादा कारण बन दे हैं। जदो दोवां वेचो कोई वीचु कंजा समझाता करण दी कोशिश नहीं करदा ता टकरा गंबी दूपतारं करलें। कई वारता नौबत कार टोटन का काजां दी है। इस क्रोगी महाल दा प्रबाब बच्यांदे वदे रेटांदे। बच्यां वेचो वड्यांदे विचारांदा सतकार कट रहें। उन अच अपनी गल्लू ते आड़ जाना ते अपने अपनी सूजवान समझना आम विखन चोंदे। टकरादी स्थिती हर्थां दिनों दिन गंबीर हुंदे जा रहे है। इस कोई शक नहीं के छोटे मोटे टकराद हर्थां होंदे हैं। जैन जा आख देगे के ओने ही चाई दी हैं। पर जदों ये ना मुक्कन वड़ा रूपता रन कारलें ता चिंता दा कारन बढ़ दी हैं। विचारांच फरक्ता हुंदाई है पर जेकर इनानों गल्बात रहें दूर कारलें जाई ता हालात संबल जान दी हैं। पर जेकर गल्बात करन नूँ वी कोई तेर राजी ना होवें तस्थिती गंबी रूपता रन कारलें दी है। टक्रा दे कारन। टक्रा वड़ी हालत दूर करन ली ये विख्रांच जरूरी हो जान दा है कि आखर टक्रा खड़ाई के हुंद है। प्यार, दोस्ती ये सूला दे हुंदे हैं हैं अभी आपोवेच खिच्चोतान के हुंदे है। टक्रा वड़ी कुछ कू कारना वड़ी ये निखेड़न दा यतन कीता लिया। जिद्धी सुबा जिद्धी आदत थोड़ी बहता सारयां छुंदे हैं। पर कुछ लोड़ तो वड़ी जिद्धी हुंदे हैं। अजय बंदे दूजयां दी गल, मनन, जाँ कोई समझोता करनों त्यार नहीं हुंदे हैं। उता अपनी गल उत्याडे रन्दे हैं। परवार्च टक्रा दी स्थेति अध़ओं अंदियां जुदों कार्च कोई जिद्धी सुबादा बंदा होएं। जेकर किसे दा सुबाद जिद्धी ना भी हुएं। अ को दो तक दुझे दी सिदों पूरी कर सक्थाएं। किसे ना किसे विडे टकरा वड़ी हालात बाड़ी जानदे हम, अधूरी जानकारी, टकरा उधों भी हम दै जद हら जानकारी अधूरी हो गय अधूरी जानकारी यह दारते आपको हुछ गलत पहिंमी अकडियां हो जान दे हम, चुगली भी कई वारिस्ट उॉ aan कहां दियां, तक्रावली स्थेती उत्पन हों दियां संभावनावा हन हम हमें निज देश योग विच हमें वदेरे पर चलत हो रहे हैं आपसी निर्परता का टन्नाल समाजिक कदरां कीमतां को ट्रहिया हम पर हमें मजबूत हो रहे हैं कई बचे दूजे दी गल मननी जैंके से नलसला करनी अपनी हत्तक समझन लगताई हम हर को ये समझन लगते है कि उन किसे सहतादी लोड़ी नहीं है इसे करके कई थोड़े कीतियां दूजे दी सलाम अननों क्यार नहीं हों दे सो गो अपनी गलुत्ते ही अडे रल दी हम कटिया पनदा एसास कई वर मनुक बचपन तो ये जेंग सुबादावी थी हमलावर सुबादावी हो सकताई डर मनुक डरू मनुक बहुत काट टकराच उलजदा है जदकी हमलावर सुबावडा बंदा हमेशा टकराली त्यार रंदा अजे मनुक दूजियां दी राए मन्ननों त्यार नहीं हुंदा तान जो उन्नों डरू ना समझ ले आजाई उन्य वी हमेशा डर लगया रहन दै कोई उस नल तो खाना कर लाए जाओदा हाक ना मार लाए अजये मनुख हमेशा अपने आपने कर देया नाल जा अपने साथिया नाल उलजाई रख दे हन शरार्ती सुभा कहादा सुभा शरार्ती हुंदा उक किसे वी कामनू निर्विगन हुनदा चाली नी सकदे दूजिया दे चंगे नंबरां तो उसाड़ दे हन किसे दे चंगे विचारा चा कमा दी पर्शंसा उकारी नी सकदे वो हमेशा किसे ना किसे मसले नूल जा इरखन दी कोशिश कर दे हन विगडी स्थिती उन्हें खुशी दा कारण बा टकरा ता जीवन दांग हान। ये ता सगो कई वार विकास्ट सहाई हुन्दे हान। पर हालात नुए साथ तक गंबीर नहीं होना चाहिदा। गंबीर नहीं होन देनां चाहिदा कि उन्हों संभालना उक्खा हो जाए। जी कोशिश किती जाए ता इस हालत तो ते कभू पाया जासकता। यतने ओ tahun होनां चाहिदा है के टकरा ती स्थिती बननी नहीं दिती जाभे। जै करज्डी इस्थिती बनवी जाभे तैनू जल्दी तो जल्दी दूर करदेनां चाहिदा। कुछ सुजा दिते जा रहे हैं जड़े टक्रानू रोकंच चोखे सहाई सिध हो सकते हैं विचार वटंद्रा जो में पहला लिख्या गया ए निजवादा योग्या उन वडेर यांदे कीते फैसले आंदा खिड़े मथे सुवागत नहीं कीता जांदा हर कोई फैसला करन्दी प्रक्रिया चो शामल होड़ी उग सुखें इस करके फैसले सबंदत तिरा नाल विचार वटंदरी पिच्छों लेणे चाहिए हैं रल मिलके कीते फैसले हमेशा अंटकरार नू कट कर दे हैं अजे आ कीतियां सारियां ते रांदी हमेनु वी समतुष्टी मिल दी हैं इस सूल करदे निक्के फैसले आउते वी उन्नाई लागू हैं जिनना संस्थामा विच होण वाड़े वड़े फैसले आउते लागू हुंदे खुल के कीते वचार वट अंदरे नाल निरा टकराई काटनी हुंदा सुगो फैसले भी रधिया हो जान दे हैं ए फैसले क्योंके सारियां ने रालके लाई हुंदे हैं इस करके इनननु नेप्रे चाड़न लाई भी सारे अपनी जिम्मेवारी समय दे हैं एंज हुन्या प्राप्तियां दा अनांद सारे ही माण दे हां उन बच्चे पहला मांग चुप चाब माप्यां दे फैसले सविकार नहीं करदे सगों एदा बुराम नाँदे हां फैसले करदे समयोना दीसला लेणी जरूरी हो जान दे हैं पूरी जानकारी अदूरी जानकारी जिते टकरादा कारण बन दिये उते पूरी जानकारी टकराणू का टकरण चे सहाई उन दिये बच्चियां दा विश्वास ओधू ही जित्या जा सकदा है जे करोना नाल पूरी जानकारी संजी कीती जाए एविश्वा सम्मेशान टक्रानु रोक्वंच सहायता करदा हैं जोदों वी जानकारी चुपांदी कोशिश किती जांदी है तर शाकदी पावना उत्पन हो जांदी है ते उना दिहों मेनू ठेस लगदी है जानकारी पामे किसे बुरी पावना नाल नावी रोक्वी गई होड़ू फेर वी शकदी गुण्जाय जरूर बांजांदी है अपने बच्चे कोड़ों कुझ वी चुपांदी कोशिश ना करो कामच सफलताता आखरोना देसा योगनाली प्रापत होंदी है समझाता कोई वी इंसान अजेया नहीं है यड़ा सोडा कला संपूरल होले ए समझना के जो वड़े कार रहे हानो सही है ठीक नहीं है हमेशां बच्चेयां देविचार सुना वच्चार वटांदरे पिच्चों जे लोड होवे ता पहला की तेवासलेच कद्दीली कार लेनी चाहिए बच्चियां देविचारांदी कदर करनी तो चंगा गोने चंगी सला मननी कोई गल्थ समझाता नी हुनदा अजया समझाता करन तो कदेवी चिजगणा नी चाहिए बच्चार गल्थ समझाता ओ हुनदा है जदों तुसी मजबूर होके अपनी जमीर देवरुद कोई गल्थ काम कर देओ जहां सूलांदी कुर्बानी देंदी अजया समझाते नी करने चाहिए पर छोटी छोटी गल्थ अपने वेक वक्कार दा स्वाल बना अगे टकरा खड़ा करना ठीक नहीं है शुरू विच रोक कोशिशे होनी चाहिए दिये के टकरावड़ी स्थिती नू पैदाई ना होन देता जाए जदों अजयी स्थिती पैदा होन दे संभावना बन जाए ता उस्वाल विशेश त्यान दियो बच्चियां दे विचार सुनो अपणे कारजां संस्था दे हितानू मुख रख दे होया समझाता करन दी कोशिश करो जकर फेर वी स्थिती सुदार ना होगे द्रेड़ता दिखाओ शुरोच पुट्टे द्रिड कदम टक्रा वड़ी स्थिती उते मुडच काभू पालांगे जदो स्थिती गंबीर हो जाये ता उसो ते काभू पाणा अखा हो जांदा आनू शासन दी पालना टक्रा नू रोपकनली जिथे विचार वटांदरा समझाओ ता पूरी जानकार याद जरूरी हान उथे एवी ते आंच रखन दी लोड़ा है के कोई शरार्ती जानबुझ के टक्रा खड़ा करन दी कोशिश ना करे कार्तो लाएके बार ती खरेर संस्थादे कुझ सूल हुन दे हान इना दी जानकारी सारे मेंब्राणू होन चाहिए जदो जानबुझ के कोई अननू तोड़ंदी कोशिश करे ता पहला अनू समझाओ जी ना समझे ता सक्ती नाल अनुशासन दी पालना करो शुरू वेच्च जया करना शायद अन्सुखामा लगे पर पिच्चों सारे इस्थी प्रशंचा करनी शुरू कारदेंगे अनुशासन दी पालना टकरादी स्थितीनू रोकण वेच चोखी सहाई सेद्ध हुन दियो टकरावली स्थिती सार्याली कातक है जदोंवी टकरावली स्थिती बणदी नजर आवे तौपर दसेट अंगतरी क्या नल उसनों दूर करन्दी यतन करो इसे वेच्ची सार्यांद अपनला तन्याग डॉक्टर पुष्पिंदर सिंग दी पुस्तक रज की अमीर बढ़िये दा अगला लेख है गल बाद दा सलीका मिठा बोले निविचले सेजय रवय पतार गल बाद दा सलीका मनुख दी शक्सियत दा महत्त पूरणंग है इंसान किन्नावी सच्चा सुच्चा क्यों न हुवे जेकर उस्ते गल बाद विच कुडतन है तो दूज्यानू पर बावत नहीं कार सक्दा उस्ते निज्जी सबंध वी लोकानल सुखावे नहीं हो सक्दे अपने मन्दे बहुते पावसी पाशा दी मददनाली दर सोंदे है बहुत काट गल्लां किसी होर माद्यम राईं दर संयां जांदे है पाशा शब्दांदा समूंग होंदे शबद वखो वख्रियं वस्तान होंदे ते नाम होंदे है असी अपने पाव उदोईं दूसरे तीक पहुचा सक्दे है जदो दूसरे लई वी शब्दां दे उहोई अर्थों जेड़े के साड़े ले है इक वस्त ले कई शब्द हो सक्दे है इसे तरह एक शब्द दे कई अर्थ भी हो सक्दे है मौके मुताबिक ते कैन दे अंदाज नालवी शब्दां दे अर्थ बदल जान दे है असी अपने मांदे पाव सही तांग नालदू जयां तीको दूईं पहुचा सक्दे है जे कर साड़ी शब्द चोन ठीक है तुक्वें शब्द जे कर साई अंदाज ठीक नालवी तांदू पूरा होन वाला नुकसान भी हो जानदू इक या जानदै के तलवार दा फट दा मिट जानदै पर बुलन दा फट दा मिट हो जानदै गल्बाद दा सलीका जीवन वेच एहम स्थान रखदा है कुछ पलेखे जदों असी किसे नल गल्बाद कर देयां तो असी अपने आपी एक क्यास कर लेने आं के जो मैं कह रहे हैं तो जो मैं कहना चोंदां दूसरा वी उमें ही समझ दे ये साड़ी बहुत वड़ी पोल ले बहुत ही कट हालतां वेच दो आदमी को जया सोच दे हन तेक को तरह समय दे हन इस करके इतारना कदे नी बनालेनी चाहिए दी के जदों तुस असी दूजयानों को जाक दे हन तो वी उसनों वी समय दे हन जिमें कैसी समझाना चोंदे हन कई लोकान वे भी गल्त फैमी हन दी है के ओ जदों मर्जी ते जो मर्जी चोंद कैसक दे हन उसमय दे हन के अपनी मर्जी मताबिक बोलना इंसान दे मुगले हका में चोंद वोई पुल जान दे हनके तो अड़े वलों वर्ते गए गल्त शबद किसे दी पावनानों फेस वी पहुंचा सकते हन। तो लो फिर बोलो इस बंदिच मैंनों एक लोग कहाणी याद आउंडी है एक मुसाफर नू रस्ते च रात पह गई पिंड़ेच पोजिके उन्हें पहले कारदा बुआ खड़काया कारदी स्वाणी ने बुआ खोलया मुसाफर दी कहाणी सुनके बड़ी आदर नालो नू अंदर बठाया ते रात रखन लई खुशी परगट की थी साड़े पिंड़ा विच महमान नू तर अब्दा रूप समझया जानदा है मुसाफर कोल कुछ सक्तू सन उस सुवाणी नू रिनन लई दे दती कारदे जीयां बारे जिकर होया सुवाणी ने दस्या क्योदी पती ता सुर्गवास हो चुकी है उन्ता ओदा सहरा पुत्तर ही है पुत्तर में ती ती आग्या कार गलां गलां चा अजनबी दे मुहा निकल गया बीबी रब ना करे जेकर तेरे पुत्तर नो कुछ हो जाए तब फेर तेरा की बनेगा इस सुन्दियाई बीबी तक गुसेना लाल पीडी होगी उबड़ दे सत्तू अजनबी दी चोड़ी चुपानिया कड़के बोली वे मुया मेरे पुत्तर बारे बुरे शबद मुहा कड़दा निकल जा मेरे कड़़ए उबचारा चोंदे सत्तू लेके बार निकल गया रस्तेट किसे ने पुछेया पाई की चोंदा जारे अजनबी ने रोण हाकी जबान चाखेया सजणा जबान दा रस्त चोड़ेया मुह शबद कड़न तो पहलना उदी पूरी कोक पड़ताल कारलो तान जो किसे ने मौकई न मिले के तो अडिवल उंगल चुक सके शबद चोंद इस टांगनाल केती जाए तान जो किसे ने खेस ना पहुंचे सड़े चोंद बहुत है अनुए गल्थ फहमी हुंदी है कि जो असी कहन दे जान सोच देयां वो होई ठीक है अपनी अकल ते परायातान हमेशा वद्धी लग दे हैं असी सारे इस बिमारी बारे जान देयां पर कदे भी मनननों त्यार नहीं के बिमारी सानुभी लग सक दिया हाँ दूजे जरूर इस बिमारी दे मरीज जाप देहन ए नुक्स होंदा सबना विच्चया पर कईया विच काट होंदा है कहीता बिल्कुल अपने आपनों बंद कर लें देहन ओ किसे दूसरे दी गल सुनन ली त्यारी नहीं होंदी ओ समय देहन के जनावना नों गल बात देन विशे बारे ज्यान है और किसे नों होई नहीं सकता इस करके जो कुछ उनां कह लिया होई काफी है जेही हालत विच जेड़ा कोई कुछ होर कहन दी जुरत करेगा सुबह वकी है कि उदी नराजगी दा शिकार हो जाएगा इसे तरह ही जेकर किसी पाशन जब विचार वट अंदरे नों सुना ली आख्या जाई तो वह केंदेहन मैं जाननू ता चला जाओंगा पर मैंनू पता है कि उत्ते मेरी जानकारी ज कोई होर वादा नहीं हो सक्दा बड़ी गल्त तार ना अजया मनूख बंद दिमाग दी बिमारी दा शिकार है संसार्ट कोई भी शायद अजया व्यक्ती होएगा कोई ही शायद अजया व्यक्ती होएगा जिसनू किसे विशे बारे पूरा ज्यान होगे जा उस तो वद होर कोई जानदा ही नहोगे इस बिमारी दा इलाज भी मनुख दे अपने हाथी है जे कर गालबात करन समय थोड़ा जयत्यान रखे ता इस बिमारी तो बचिया जा सकदा कदे भी अपनी गालबात वेचा जै शब्द ना वर्तो जिना तो ए जाहिर हुए केस तो वद कुछ होर क्या ही नहीं जा सकदा उदारंदे तोरते ए कहना केस विशे बारे किसे ने कम किता ही नहीं जैन जो होई नहीं सकदा ठीक नहीं है अपने इना ही पावानों तुसी इंजवी कह सकदे हो के स्विशे बारे काट कम होया है, जैंज होना बड़ा मुश्किल है, ए समझ लेना कि होर कुछ बाकी रही नहीं गया, बड़ी गल्थतार नहीं, ग्यान कदे भी पूरा नहीं होया कैन दा टांग, शब्दानों कैन दा अंदास भी बड़ा फर्क पौंदा, उहो शब्द जेकर बदल में अंदास कहा जाए, तो ओदे अर्थ बदल जान दे हन, इस गल्वाल में शेशते आन देना चाहिद है कि कैन दे टांग नाग, चंगे शब्द भी किसे उते कटाश नाम इवी ज़रूरी है कि तुसी अंदरों बारों इक हो, जेकर तो अड़े अंदर कुछ होर है, तो बारों कुछ होर कह रहे हो, तो तो अड़े शब्द केवल अगले नूँ भी तो खा नहीं दे, सबों तो अनूँ भी तो खा दे रहे ही है, जितो तीक हो सके, उनुख नू अ कफल नहीं हो सक्या इको ही पाव नू दर सौंदे हम परेना विच पर बाविक पक तो बहुत फरक है फेल होना सुनके मनुख दे मन्च हींता दा पाप पैदा हुंदा है जे कर मौके थी विचारा नू साथ टुक्वें शब्दां दी वर्तों सुच जेट अंगल कीती जाए त युग विच दुज्यानू ताकत नाल नहीं सुगों गल्बात नल पर बावत किता जा सकता है इसते नाली इवी जरूरी है कि तो अनू सुनन दी जाचोंदी होई दुज्य दी गल जरूर सुनने चाही दिये इंज उदा तवड़ी गल्बात विच रुजान वदेगा ए सो अनू जाचोंदी जाचोंदी नहीं महत्तक दुरूर नाल तानू अगला लेख है असरदार संबात असरदार संबात ते लिए हेट दितियां गयां मिशेशतामा जरूरी हैं पहला मूँ जबानी संबात मौखेक संबात दूसरा सुनना ते तीसरा स्रीर खाप पाव अचा बॉडी लेंग्वेज रही संबात मौखेक संबात बोलने गेश शब्दां द्वारा अपने पावानू परगट करना मौखेक संबात अखोंदै जिस वेच के एक व्यक्ती बोल दै ते दूसरा सुननन दे बाद अपनी पती किरिया परगट करदा संबात कही जिवेच सबंदा विच संबात हमेशां गयर रस्मी हिंदा जद के बुलारे वल्लों किता गया संबात रस्मी संबात कहलां दै जिस वेच बुलारा अपनी गलनू नाके वल सपष्टी करदा बलके वक वक तरानाल समझाओं दै लंबे वाग फुस फुस होनां सुनन दी समस आप या स्रोत्यों वल्लों विगन प्यादा कर दे हम त्यान लगाके सोनना सुरोत्यों बिना दखल अंदाजी किते बुलारे वी हर गलनूं त्या नाल सुनना चाहिए गल पूरी होन तो बाद ही अपनी प्रतिकिर्या देनी चाहिए बहुत सारे लोग जय हुं दे हम जो जोना दे कमदिया हुदिया हन। आ मोखिक जान देपाशा बोडी लेंगेज। मन देपा मन देप्रगटावी नू आ मोखिक समभाद केंदी हन। गल करन दा लेजा, हामोश रणा, मुस्कुरोना, मुगडोना, चुना। आदे माद्यम नल की ते जानवाले हापपा देपाशा देदेन होंदे हन। देपाशा नू समझना जो नासान है, उनना ही असानी नल उदा गल्त अर्थ वीकड़्या जा सकड़ है। कि शोर अवस्था विट परबावी समभादान दी लोर्क्यों वेंदी है। यह वस्था जिस विच बहुत सारे स्रीरत ते मानसिक बदलाव हुंदे हैं। इसलिए इस बदलन योग वस्था दे दौरान समभात बहुत ज़रोरी हो जानदे। कि शोर अनु अपनिया पावणाव, अपनी गल्द, ते फैसलिया नु दूसरे दे सामनी परगट करन दी कलाचंगी तरह ओनी चाहिए। कि शोर या पिशोरी नु अपनिया पावणावानु बड़ी असरदार टांग नाल परगट करनान चाहिए। क्योंकि अजिया देखिया गया कि असरदार गल्बाद दे तरीके नाल मुश्कल तो मुश्कल समस्या भी हल हो जांदी है ते ए उ मंतर है जिदी वर्तों नाल बहुत सारे की शोरा नो आतम हत्या तो बचाया जा सकते हैं अगला लेक है साथियां दा दबा ना कैन दी समरता दलील नाल किसे वी समस्या दा हल सम्भव है बिना किसे नराजगी चगडे ते उतेजिक विहार दे किसे दी जरूरत नो पूरा किता जा सकता है विवादी स्थेती वीच असरदार गलबा दे तरीके नल दलील देनी उचेते हैं दलील सहत कुषलता इनांगलां दे अधारत है दलील सहत कुषलता व्यक्तिगत ते बारी कारनां दे अधारत हैं मिसाल दे तोर ते हीट लिखेगे कारन व्यक्तिगत करके शामलवान पहला सिख्या, दूसरा सम्रथा, तीसरा प्रेदना, चौथा ती जर्बा, पिपनिवा ज्यान बारी कारणाविट परिवारक, परंप्रा ती संस्क्रेती, स्माजिक ती आर्थिक पदर, तरब दलील सहत कुशलतानू के में विकसत कीता जा सकता दलील देन तो पहला जानना जुरूरी है कि किना विकलपान असी सविकार कर सकते हैं, ते केड़ी अजय मुद्धे हन जिनत ते समझाता नहीं कर सकते पहला समस्यानू कचान की, दूसरा वत्तो वत्त जानकरी प्रापत करकी तीसरा समस्यानल जुड़ियां पाबनामा जिवें सरीरत पाबनात्मक जा मानसिक पाबनानू समझ की चौथा समस्यानू सुल जान दे केड़े असांतरी के हन, तन्वान समस्यानल जुड़े व्यक्ती नल गलबात करकी छेवा असरदार गल्बात दे संभावित वे कल्प दसके सत्वा दोहां दी सैम्ती न ले आगया फैसला थे अठ्वा अजेग्यां केडियां गल्ला हम जो हर दलील विच पुझूद हुं दिया हम तेल मुख गल्ला हर दलील हुं दिया हम पहला जानकारी, किसे भी समस्या दि पूरी जानकारी होना दूसरा समा जिस दबा समे हुझ सीम्ह वेक्ष तसी होँ जरूरी ने कि दूसरा व्यक्ति वियों से खालच बन्या होँगए तीसरा सम्रथा दूसरें दिया नजरांच तो अड़े अंदर वो देरे सम्रथा हुं दिया दलील देन दा हुनर किशोर किशोरियानू पेन पेन समस्यावा नाल निप्टंच मदद करना समस्यामां दा हल करना जरूरी है वरना उसरी रखते मानसिक तना दा कारण बन जान दा साथियां दे गल्त दबानू न कारण दे तरीके पहला द्रिडता पूरन अपने फैसलेते डटे रो दूसरा गल्त हालातो बचो तीसरा गल्त जगा या हालातो खट जो चोथा एजरूरी है कि जो तुसी कहना चांदे उसमों पर बावशाली टांग नल काओ ती आप दे मुलांदी रख्या करो पन्यवां सई जानकारी प्रापत करो ते सई फैसले लेंड दे लई पर बावशाली टांग नल बैस करो एजरूरी है कि तुसी अपने चंगे पवीख दे बारे च सोचों ती अपने आपनू किसे वी गल्त आदत जां हालात तो बचाओ हालात तां ते गल्त जगा तो बचाओ अमल विच लेयां जासकन वालियां रन नीतियां निमर्ता पूर्वक मनां करो बहान्य बनालो सिद्धे सिद्धे मनां कार दे दूर हड़ जो त्या आनी ना देव साथी दा त्यान वटाओ विशे नू बदल दे अपणियां पावनामा परगट करो हालात तो बचो दूसरे यांदा सहयोग रापत करो ता निवाद अगला लेख है निर्ने कि में लगे असी जो भी निर्ना लेंदेयां जा गल केंदेयां उस टे साथा अपना सुआरत जरूर लुके आंदा जिस पास से सानु फाइदा हुंदे असी उस गल पे जोड देंदेयां जेकर असी बस्त सफर कर रहे हुए ते ड्राइवर रावेच खड़ियां सुआरियां दे हाथ देंड ते बार बार बस रोक के सुआरियां चड़ाई जावे तासी कहने बड़ा बेबकूफ ड्राइवर है जो भी हाथ दनदा बास रोक के अगनों चड़ा लख़ा हे डुझे पास से जेकर असी सटक ते खड़े हुए बास साय असी हाथ रोक क лайंदा इशारा करीयां ड्राइवर बास न रोक तासी कहनें बड़ा बेबकूफ ड्राइवर है बस रोक लंगा ता की जाना सी सिर्फ एक मेंटी ता लगना सी ते असी चाड़ जाना सी याद रखे हर समस्यादे तेन पहलों हुंदे हन साड़ा अपना विहार दुजे दा मत ते ठीक गल कदी भी न समझिये के जो कुछ जसी कह रहे हैं उस सौफी सदी ठीक है ते हर कोई उस अनुसार ही काम करें असी अपने दृष्टी कौन तों गल कर दें ते दुज़ा अपने दृष्टी कौन तों आओ दो काम करें पहला सही विचार आंती अपना विचार बदल लेए शर्म ना करिये, ते दूसरा, हर गलनू स्वारतों पर उठके दुजे दे पक्तों वीवचारिये, फैसला लैन दे कला, समस्या नू समझना, समस्या नू समझनले ये दे कार्ना नू समझना, दूसरा विकल्पां दे बारे सोचना, समस्या दे हले एक तों वद विकल्पां दे सोचना, तीसरा विकल्पानु अपनावन तों उन्वाले सिट्यां दे बारे सोचना, हरेक विकल्प दे बारे सोच दे समय अपने परिवार, वित्तर ते अपने मुल्लां दे पर प्रम प्रामा दे बारे सोचना, ते चोथा है विकल्पानु अपनावना, किसे वी अमल वेचले ओना, UNICEF नमीबिया वल्लों विक्सत पावर मॉडल नू समझना, पावर, P for problem, O for option, विक्कलपाने बारे सोचना, W for weightage, smooth विक्कलपाने चंगे बुरेते बारे सोचना, E for elect, elect किसे इक विक्कलपनू चोनना, R for reflect, लएगे फैसले दे सिट्यां बारे विच्यार करना, साड़े वल्लों की ते गए फैसले, साड़े आतम बलते निर्बर कर दे हम, जेकर असी अपने आपनों समाज देख, सन मानत जी दे रूठ देखिये, ता साड़ा आतम बल उच्चारंद है, सही नजरी दे रहीं असी अपने आप सही फैसला लेंड़े समरत हो जाने है, जदों सी बच्चे सी साड़े वल्लों लए गए फैसले माता पिता परिवार्तों प्रापत मुला ते अधारत हों दे सम, वड़े होन दे नाली असी सोचना सिख देयां तद साड़े वलों की तेगे फैसले साड़ी आप दी सोच दे दृष्टी कोण दे अधारत हुन दे हम अगला लेख है गुसे उते कबू पव उना पास दुवास न पिटी है जिन अंतर क्रोध चंडाल सुचजी शक्सियद आ मालको ही इंसान होन दे हैं जिस्ता आपनियां पावनामा उते कबू हुन दे मनुख दे जानवरा वीच एहोई फरक है जानवर जिथी आपनियां पावनामा दा प्रक्टावा बिना किसे चेजकतों करदे हम उत्ति मनुक समाजिक निईमा अनुसारी इना पावनामा दा प्रक्टावा करदा। पर मनुखी सफलता इना उते काबू पाणु ते निर्बर कर दिया। इना पावनामानू अपने काबूच करके इना दा सार्थिक उपयोगी मनुख दी प्राथती है। ते सुचजी शक्सियत दी पहचान है। इना विच्चों क्रोध दी गुलामी मनुख नू समाजी तौर उते नुकसान नहीं पाउच जादी। सोगो मनुखी सरीर वी इस दी पह इंट चाड़ जान्दे। क्रोधी बच्ची जिद्धी भी हो जान्दे हन। क्रोधी उपज मनुखी दिमाग विच्चों ही हो जान्दे। गुसे समी खोंदा तौरा तेज हो जान्दे। स्रीर वेच इक विशेश पदारत एड्रेना दीलान उख ज़दा है। जिस नाल सारा जिसमी हरकच चाजान्दे। गुसेश आया मनुख उची उची बोलदा, हाथ पैर पटकदा, ते जो अधी अग्या होंदा है उधी पन तोड़ करदा। कई वारता जिया होंदा है क्यों गुसेश कंबन लगदा है, चेरा लाल हो जान्दा है, उसते मुखों बोलवी नी निकल सकते। गुसेश दा जिहा खुलम खुला प्रक्टावा पशु बिर्तीश दा पर धीक है, गुसा सवनानु आँगा है, पर इसो ते कबू पाउन दा यतन करना चाहिए है। जिड़े बच्चे गुसे समय अपने आपो ते कबू नी पासकते हो जान्वर बान जान्दे हैं, ते दुझे नू नुकसान पौं चाहन दा यतन करदे हैं। अजय व्यक्तियां तो सब दू रहन दी कोशिश करदे हैं। समाज वे चो अलग हो जान्दे हैं, ते जीवन विच हर्था नमोशी दा समना करदे हैं। गुषे दा कारण। गुषे दे बौट सारी कारण हो सकते हैं। अराम करके गुषा ओदों आंगा है, जो दो अन्बव करदे हैं कि कोई उनानों नुकसान पौं चाहन दी कोशिश कर दे हैं। उन्हा दा विरोध हो रिया है जा उन्हा दी बेस्ती किती जारी है। उन्हा दा विरोध हो रिया है। कोशिश होनी चाहिए कि इस रोग तो बचिया जाए। यतन कीतियां गुसे उते काबू पणा बहुत कठे नहीं है। जोदों की गुसा आवे तक केवल स्वे काबू दा प्रग्टावा नहीं कर देना चाहिए। सबुए कोख करनी चाहिए दी है कि गुसा केवल आया। इंज गुसे दा उबाल थंडा होन लगता है। गुसे राल जिते समाजी क्रिष्थियां चुभी गाड़ कन दें। उते स्रीर भी रोगी हो जन दें। रक्त चाप, अलसर, हिर्दे रोग, मन सिक पीडा, जान लेवा रोग, गुसे भी ही देन है। गुसे उते काबू पॉण दा यतन करों, इस नल तन ते मन दों या रोग रेंगे। पेठां कुछ सुजा देते जन देहां जड़ी गुसे आते काबू पॉण च सहाई हो सक देहां। कारणां दी कोक, जदो गुसा होंदा है तो उसता कोई कारंथा जरूर होएगा। किसे ने कुछ आख देता जब विरोध ता केती ता गुसे चाके आपके तो बार नहीं हो जाना चाहिदा। सगो दूजे दी गल सुनों, पता करों के तो अड़ा विरोध क्यों कर वेया। हो सकदा उनको इगल्थ फैमी होगी होवे जा उसता विरोध जायजी होवे। दूजे विरोध रोज परगट करंदी था उसते विचार करू, कार्ना दी कोग करू, उना कार्नानू दूर करंदा यतन करू, इंज तो अड़ा गुसाई ठंडा नी होईगा, सगों गल्थ फैमी वी दूर हो जायगी। बदले दाते आद, गुसेच सारे अपने होश गुआ बैठनी हन, उनानू पले बुरे दी पहचान नहीं रेंदे, बदले दी अगज तपदे होई, उजे या हरकतां कार बैठनी हन, जिनाली पिछों पच्छताउना पैंदे, गुसे विच पागल होया मनुख दूजे नू अपने आपनों भी तबाह कर लेंदे, महा पारते रमायन चे निक आजये किसे हन, जिते राजे ते उना दे राजपाट गुसे कारन तबाह होँदे, गुसे च गल्त फ्यामिया भी बहुत हुन दिया हन, जदों असलियत दा पता लगदे, उदों तीक पाना वापर चुका ह जदों चिडियाने खेत चूगी लिया, उदों पश्ताउन दा ता कोई लाग नहीं दा, जे कर गुसे दे कारना दी कोक करोगे ता असलियत अपने आप सामने आजये दे, इट दा जुआब पत्थर नाल देतेयां था अग्वों पत्थरी मिलंगी, इट दा जुआब खिमा जदेतेयां इट मारन वालेयां विच्छों बहुत यानू पच्छतावा हुन दा, पच्छतावा था सब तों चंगा बदला, विरोध तों संकोच, विरोध दी पाबना मनुख दी फित्रत दा हिसा है, पर जे करे सुपे विचार कीता जाए ता पता लग दाए कि किसे दा विरोध करना ता निरार्थक है, मेरा कुछ होवे ना होवे पर दूजे दा कुछ नी होना चाहिदा वाली रुची बहुत टाउ है, जे कर सारे इसे विचार देतार नी हो जान, फिर इनसान इनसान दे काम के में आएगा, बंदा ही बंदे दा दारू है, हमेशा इं कोशिश होने चाहिदी है, कि जित्तों तीक हो सके दूजे दा पलाकी था जावे, विरोध हुंदा वेक गुसा ना करो, जे कर गुसा आवी जाए ता उस थां तो हट जाओ, इकांत च जाके लंबे सा परो गुसा कर जाएगा, बहुत चगडे विरोध कारनी उप्च देहां, किसे द अड़ा विरोध ना करो, जरा सोच जे कर कोई तो अड़ा विरोध करेगा तो अनुके होजा मैसूस होएगा, इहो सोच बहुत सारे चगडेयानों दूर कर सक लिए, असलियत पच्छानों, जदो अपनी सफलता उते गुसा आवे ता अपने आप उते काबू पाओ, इक अपनी सफलता दी कार्णा दी कोग करो, उना कार्णा नुदूर करन दी कोशिश करो, अपने टीक्चे, अपनी सम्रथा आनुसारी मिथने चाहिदी हान, हर कोई सब कुछ प्रापत नी कारलांद, अपनी सम्रथा ते वसीले आनुसार अपने प्रोग्रामु लिखको, इना प्राप्ती लिए पूरे यतन करू यतन कीते बिना सफलता प्रापत नहीं हूंदे। मेनत कीतियां ही इंते आन विचो पास होया जा सकता। जदोसी यजया नहीं कर देतासी अपनी अंदर चाती मारंदी थां दूजयानू अपनी असफलतादा दोशी टेहराओंदा यतन कर देयां। कसरत करो, गुसा एक बिमारी है, जेकर तान ते मन तांद्रुस्त होन गेता इस बिमारी दा मुकाबला कीता जा सकदा। तान ते मन तांद्रुस्ती ले कसरत जरूरी है, कसरत मेरी जिसमानी ही नहीं होंदी, सबों कसरत दिमागी समाजी ते रुखानी ही ही है, जिसमानी कसरत जिसमनों तांद्रुस्त रख दिये, दिमागी कसरत दिमागनों चे तन ते चड़दी कलाच रख दिये, समाजी कसरत उन्हों समाजप्रती अपने फर्जां तो चितन करवांदी है, इसे तरह रोहानी कसरत मन उतंद्रुस्त रखती है, जित्थे जिस्मानी कसरत सरीर दे अंगां दी हरकत नाल हुंदी है, उत्थे दिमागी कसरत चंगियां किताब मां पढ़न पे चंगे विचार सोना नाल हुं तक गुसा बहुत कर जाएगा, जे कर दूजियां दी सहायता करके अनंद प्रापत होगे ता दूजियां दा विरूद करके कोई संताफ क्यों पोगी जा, चंगियां किताबां पढ़न नाल चंगे विचार मान चाओं दे हम, बुरे विचारां बारे सोचन दा मौकाई नी म अगला लेक है, मिठ बोलडे, मन्दा किसे नाखिये, पड़े अखर एको बुझी है, मिठ तनीमी नान का गुंचंगियां दात है, संसार विच मनुखी कजया जीव है, जिसको बोलण दी शक्ती है, बोलके जब गलां करके, वो अपने विचार विस्थार सैत अपने साथिय नाल सांजे कर सकते, इन जो अपनियां पावनामांदा प्रग्टावा करके, अपने मन्दा बोधी हल्कानी कर्दा, करलांदा, सुब अपने मन्दियां मुराद्धांदी पूर्तिवी करवा सकते, पर मात्मावलो बक्षी इस अन्मूल दात दा, हमेशा सदुक योगी करना मिठा बोलना ही, इस गोण दी सब्तों चंगी वर्तों है, जिते मिठा बोलना मनुख दा सब्तों चंगा गोण है, उते फिक्का बोलना ते क्रोध मनुख दी सब्तों वड़े दुश्मन है, फिक्का बोलनाल दूजेयां दा मन भी दुखी ने हुंदा, सबो अपना तांते मंदों में फिक्के हो जान्दे हन। गुरुजी फरमांदे हन। नान के फिक्के बोले है तन मन फिक्का होल। मंदा सिद्धास बंद तन नाल है, दुखी मन तन नुवी दुखी करदा। वे ज्यानिया निविये सिद्ध करदित्त कि मिठ्ठा बोलन नाल स्रीर वेच जै रासुख जदे हन। जड़े बिमारियां दा टाक्रा करंदी शक्ती पर दान करदी हन। इस दा पावे गुया कि मिठ्ठा बोलन वळे मुनुख दा मन्त सुखी रेंद ये सवो तन्वी तन्दरुस्त रेंद। फिक्का बोलन दा क्रोध नाल सिद्धास बंद। जदो मुनुख फिक्का बोल्ड तो दा प्रभाव जरूर बंद। क्रोध एक जै बिमारियां जड़ कि मन ते तन्दुआनों दुख पहुंचांदी है। जिस तरह सुहगा सोने नूँ पिगला देंद है उसे तरह क्रोध स्रीर नूँ गाल देंद है। क्रोध नल स्रीर दा रक्त चाप वद्धाय ते दिल कमजोर हुंद है। अमरीका छोईत जर्बे एस सिद कर दे हैं कि जल्दी हैं जजना दा सुबाग गुसेल है उना विच बहु गिंती रक्त चाते दिल देमरीज हुंदे हैं। जिड़े लोक रबदी होंदनू मन दे हैं जे करो फिक्का बोल दे हैं ता समझो रबदी होंदू मुन कर हुंदे हैं। रब हर जीव च वस्त है सारे प्राणिय तर्म नहीं है जिड़ा दूजिया नल नफरत करनी सिखांगा। तरम दा मन्तव ही मनुखनू साचते मिठत दे रस्ते तोहना है। जीवन ता बहुत चोटा जी है। मनुखी जीवन सब तो अनमोल है। जैकर इसनू फिक्का बोले हैं ते करोद कीतियां पांग दे पाड़ फेर ता साथो जानवर भी चंगे हैं। फाल हमेशा नीमिया रुखानू ही लाग दे हैं। साड़ा मिठ बोलनां ता साड़े अपने ले ही बुनकारी है। इस नाल मन उजला ते तंद्रुस्त रंदा। वाता वर्न सुगंधी परया हो जांदा। शक्सियत विच निखार संगिया साथी आदा प्यार के सथकार प्रापत हुन दे। जेकर संसार च सारी मिठ बोलन लगतें। फिर किसी था कोई भी चगडा नी हो सक्दा। मिठ बोलन कुछ खर्च भी नी हुनदा किसी उचे यतन दी लोड भी नी पैंदी। फिक्का बोलन लगांजा करोद समेथा स्रीर दी ताकत लोग नाल वद वर्ती जान दिया जैस नाल मनुख दी तंदरुस्ती ही नी कट दी सब उमर वी कट दिया ज़रा सोचो अप्पां क्यों ना ये संसार नू स्वर्ग बना लेगे जिते लड़ाई चग्डिया ले कोई थाई ना होवे हरेक पासे प्यार दी गंगा वकदी होवे इदे नाल साड़ा स्रीर वी तंदरुस्त रहेगा तेसी उमर वी पोग सकांदे कि तुसी तंदर मन दी तंदरुस्ती नहीं चांदे कि तुसी खुशाल जीवन नहीं जिवनां चांदे कि तुसी संगियां साथियां दा प्यार अते सक्कार नहीं चोंदी? मेरा ख्याल है इना सब ना प्रशनां दा उत्र कोई वी नांच नहीं दैगा फिर फिका बोलना चड़ो ते मिठा बोलना सिको अम्माद चिंता अते तना मानसिक तना साड़ी सरीर दा तंद्रूस्तर वय्या है ये तना हर कोई मैसूस कर दाय जदो कदी पहलां-पहल स्टेज ते बोलना पई जांके ते इंट्रूवी ते चान समे पेपरां समे जन्नती जाओं तो कुछ समा पहला इस तना परपूर समे जन्नती जाओं-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-पहलां-प जान्दे ते बिना किसे लोडीन दे कारंदे इसरा सायन दे बणन सदकार साधिया नसां तान जान्दिया हन ते असी कबराट में सूस कर दिया हन। स्रीर खास करके हतां दा कंबना, पेट दी खराबी, रोननु जी करना, किसे खास मारू बिमारी दी होन दा डर सतोना, इना अलामतां दा सी दो तरा नाल जवाब दे सक दें। उना खास हालतां ते थावंद दा परहेज, जिना तोसी तना मैसूस कर दें, ते दूसरा अपना सुधार करके इना नू डटवान जवाब दें। पहली तरांदे इलाजनाल असी कदेवी ठीक नी हुआंगी, सोगो दिन बदिन गिरावट वल जानांगी। क्योंकि सड़ा मन हार चुक्या होईगा, हर हार दा कारण मन दा हार ना के मननू जित्त नाली जित्त हुन दिलिया। इक गुरू सहवान दा हुकम है, कुद्रदी प्रेर्णा नल मननू तकड़ा करके तना मुप्त जीवन जियोन दा उपराणा करिये। याद रखिये के तना ते साड़े विचकार नौ मास तरिष्ट है, तेने साड़े आले दोडे रहने ही रहने। इसी विचार ने के इस पाईवालनन के में रहने। तिन्ना तरांदे दुख, ताप, पाप, ते संताप दाहल रबदा सिम्रन है। सिम्रन विचों ही हर के सम्धी ताकत मिल दिये, ते मन एका विचों है। अगला लेक है, पावनामा ते तना नाल लडना। तना नाल लडन दार्थ है के तना नाल अपनें ते दूसरे व्यक्तियां दे पैन वाले प्रबामानू समझनां, ते ए समझनां के साधियां ना पावनामा नाल, साधे विहार ते की प्रबाप पाईगा। इना प्रबामा दे अधार ते विहार करना। जीवन हुनर्वे चेस्ता समायोजन कीता गया क्योंकि गुस्सा दुख ते तनावर्गियां पावनानां दा सेथ ते बुरा परपापन दा मुख तौर ते ओ लोग जो कई तरांदे तनाच जीरें देखन उनानू चंगी तरायना तनाना लड़ना सिखना चाहिदे तनानना लड़न्च मुख तौर ते तनादे कारनानू पच्छानना तनाथो पैनवले परबामानू जानना आद्दा समायोजन कीता गया इदा दूसरा अर्थेवी है कि तनाथो बचनली उचित अराम करना चाहिदे त्यांदेन ग्योग गलना तनादे कारनानू जानना तना तो पैनवले परबामाना दा मोलांकन करना तनानू नियंत्रन करन दे तरीके जानना आराम करना अपने आपनो द्यादा पतर ना समझना अपनिया असफल तामातो सिखना ते दूसरे विकल्प लबना अपनिया विशेश तामामाल त्यांदेन अपने प्रती स्कारात्मक नजरिय रखना तनाल नाल लड सकन्दी हेटली के प्रवाव हो सकती हुआ नौजवान्ना ले गंबी नतीजे जिमिके आतम हत्या जोकें परिया विहार आद नौजवान्ना वलों परवार सुमाज दे मुलां ते प्रम प्रामानू तोड़न वरगा बदला लेणवाले विहार विद्यार्थी विद्यार्थनां दे स्रीरक विकास देवी गंबीर बुरे परवाव पैसत देवार अगला लेख है जिन्दगी खुशी गमी दुखां तकलिफां प्यार नफ्रत दा मिल्या जुल्या समुन्दर है कुछ मिल जानते खुशी ते खोई जानते दुख आमनुखी फित्रत है जेसी मन के चलिए के दुख सुक ता दोमे कपड़ें दी तरह हां आणी जानी चीज़ें ताफ सोस काट होईगा परेना नुटासी अपने स्रीर दाही सबना लन्यां गम ते दुख हैसी नेरी राद दी तरह लगदे हां जिवेना तो पहला कदे स्वेर सी ही नहीं ते नाहीं आएगी खुशी ऐसा चाननाई जिदे हुंदया होयां सानुए दे खोस जानदा डर लगगा रहेंगा पावसी अपने आले द्वाले सोचानियां ऐसी यां कंदा उसारियां होयां हां जिना विचाड़े साधी जंदगी ओखे सा ले रहे हैं पजी जांदी जंदगी दा जो थोड़ा जागिसा सानु मिले हैं असी उसनु ही उदास किता होयां उदासी मतलब डिप्रेशन और जोके समेदी सब तो तेजी नल फैलन वड़े बिमारी हैं एक किसे भी कारण करके हो सकती है जिमें स्रीरक्स, माजिक, जमान से हैं कारण जा लच्छन कुछ भी होन परेदा इलाज असी अपने आप कर सकती हैं सब तो पहला अपने आप ते तरस करना चड़ियें अपने आपनों पछाणियें ते कबूल करियें लंग चुक्के कल दा चोरा क्यों इसनू ता कोई भी नी बदल सकता पुराणियां गल्तियां गुसेत या सफलतामानू पुलन विची पलाई हैं नमा ते शांदार पवेखत वाड़े सामने खड़ा जो मित्तर सबंदी हर वेड़े नुक्ताची नी कर दे हां वो फाइदा करन दी थां साड़े विच स्वेपरो से री काट प्यादा कर दन दे हां ऐसे महाल तू बचिए ले विश्वास करो के दुनियां दा कोई भी मनुक साड़ा बुरा नहीं कर सकता असी सब कट पुतलियां हां जो के इस विशाल रंग मंचते अपको अपना किरदार ने बार रहां इस खेड नू जी असीन समझ के मान लेगे तो कोई भी गुसा गिला जा उदासी नहीं रहेगे हर वेले कोई न कोई काम कर दे रहेगे दुनियावी कमा तो जो दो वेल मिले दासमाद सेवा बलाओ वेखो गे के किन्नी खुशी मिल दिये साड़ी कोई मुश्किल ऐसी नहीं जिसना इलाज साड़ी कोल नहीं एनने कमजोर ना बढ़िये के किसे दी कई होई छोटी जी गल साड़ी मानदा चैन के खुशी खोल लगे असी कई भार निकिया इज़ताँ वड़े लोक बन जाने है सानुकईया गया निकिया निकिया अंगलना नाल साड़ी चाटी बेजती हो जान दिये याद रखो कि जैसी अपने इज़त आप कर देयां तो कोई भी साड़ी बेजती नहीं कर सकदा अपने आपनों मजबूत करके जिंदगी दे हर पल दा अनन्द मानवे तन्वाद अगला लेक है सोच दा सम्ना तंद्रुस्त शरीर दे मापदंद हन अरोग तन ते अरोग मन बिमारियां दे ना हों दा मतलब ये ये सरीर तंद्रुस्त है सोगोई से नाल-нал रोग रहत तंद्रुस्त मन दीवि लोड ये अरोग मान तो पाव है कि असी अपनी पलाई दे नालनाल किसे दी बुराई नहीं सोच दे, सोगो सारे आंदा पलाचेत्व दे, किसे दी तरक्की खुशी नूँ देख खुश हुन दे, किसे दा सत्कार मूँ जबानी नहीं सबुम्बनों कर दे जे विज्ञान इनी तरक्की कर लाई कि मांधियां तारा टीवी स्क्रीन नाल जोड सकन ते, जो असी सोच देयां, उन नालो नाल टीवी स्क्रीन ते देख सकीए ते शायद असी अपनी सोच दा सम्नाविली कर सकाई, जा शायद अपनी आपनाल नफ्रत हो जाएगी, यता जोच तो डरके मनुखर वेले, अंदर वड़के लुकिया रंदा, कारणी है किसी किसे नालवी ये मांधार नहीं, मापे, मित्तर, साक्स बंदी ते शायद अपने आपनालवी नहीं, जिन मन होर मुख होर सिकांडे कच्चे हैं, पगत फ्रीजी कहन दे हां कि जिना दे मन त इस विचो लगपक तीजा हिस्सा सौंके कड़ दे हैं, ते होर समा, खाणा, पीना, खेड़न, बिमारी, बच्चपंदा समा कड़ दे हैं, ता अपने वी किन्ना समा बचते हैं, इन्ने थोड़ी समय लई वी असी अपने मन, अपने सोच लेही मांधार ने, सुगो दोगली जिन्दगी जी के, हर वेले, हर किसे नल, युद्वर गा तनाबनाई रख दे हैं, हर वेले तोखा देन दा, ते तोखेच रखन दा तना साड़े दिमाग नू, ऐसी अचेत अवस्था च रख दे हैं, कि ऐसी असल कीमतां ते कदरां, जिमें दया, पलाई, सतकार, मिठा बो प्यार, जोके साड़े मनू खोण दा, कारण हन तो बे मुख हो जाननेया, जे साड़ी बुद्ध निर्मल हुंदी, ता हर खिडन वड़ा फुल सानू खुशी दिन्दा, हर तारा ते चंदरमा साड़ी रूनू ताज गी दिन्दा, ते चल दी हवा नाल साड़ा मन चो खुशी नाल भी खुश नहीं हुंदी, लोड है अपनी इस बिमारी उनू का छानन भी, तेस्तों छुटका रखोंदी, ता दुवाल, अगला लेक, ठके ठके रहते हो, ठकावट दी शिकायत इक आम जे गल्या, आलस ते सुस्ती इस ते प्यान पाई हन, इस शिकायत दूसर खुशी नहीं चित कपड़िया मेंचे ज्यादा पाई जान दिये, ज्यादा काम करना, लोड तो काट सोना, गरीबी, तना, पावुक्स मस्यामाद थकावट दे आम कारण हो सकते हन, कुछ मनो विज्ञान कारण जमे के उतेजना, जम दबावी इस देल जमे वार हो सकते हन, बहुत सारी कारणा दे बावजूद विये केना वाजब है के थकावटिक मानसिक हालत है, ज्यादा तर इंसान थकावट दी लगातार शिकायत करदे हन, पर फेर वियोना कोलिस्ता कोई थोस कारण नहीं हिंगा, कुछ डाक्टरां दा विश्वास है के श्रीर अंदर मनु पावनामां विचले संगर्ष दा संकेतक प्रक्तावाता, कुछ रोगी ता अपणिया अंदरूनी पावनामानू ब्यान करन तो ही असमर्थ होंदे हन, इसले उना दा मन गुंजलदार बुजारतां पावनामाते परिशानियानू स्रीरक बिमारियां दे लच्छना रह उजागर करन दा यतन करता, था कावट प्यार लैंड जा हीन पावनानू छुपाण दा एक साधन मातर भी हो सकती है, स्रीरक तंदरूस्ती ते इस ती कारज शीलता नू देख्या जाए, ता किहा जा सकता है कि मनुख को असीन ताकत है ते इसनू वर्तन दियो बेंत समर्थ इक आम मनुख अपने दिमाग दा सत तो अट फी सदी हिसाई वर्तों चले अंदा, इस तरती ते निकाई अजय जीव हन, जो मनुख तो वदेरे ताकत वर हन, पर फेर भी मनुख अपनी अंदरूनी ताकत करके इना तो अग्ये है, बहुत सारे मनुख है व्रेस ती चोटी चड़के अपनी असीन ताकत दा प्रग्डावा करदे हैं, जो की उना दे अंदर ही हुंदी है, तेके अजय वी इंसान हैं, जो थोड़ी जी स्रीरक मुशक कदे नाली थकावट मैसूस करन लगदी हैं, असलियत वीच दुनिया दे हर स्वाल दा जवाब साड़े मन अंदर ही है, सब तो पहला सी मानसिक तौरते बिमार हुंदी है, फिर स्रीरक तौरते, एक अकल सचाई है कि जदो उसी स्रीरक तौरते ज्यादा काम कर दे हैं, ता स्रीरक कुछ रसायन पैदा हुंदी हैं, जो सानुत ताकत संतोक पे खुशी दाय सास दे हैं, इही कारण है कि स्री वे विहारक पहलू बहुत असर पहुंद है। जेकर थकावट दे पहलू ते गौर करी एक आसी देखते हैं कि इंसान अपने आप विज होर ताकत मैसूस कर दे हन। जदो उनानू होसला अफ जाई वर गे इनाम दिते जान दे हन। पर दे उल्टे जेकर उनानू नजर अंदा किता जाएं तो कम करन तो पिछे हर जान देखां। एक विद्वान ने बड़ी प्यारी गल कही है। मैं आज तक कदे भी ठकावट मैसूस नहीं की थी क्योंकि आज तक कदे भी यह नहीं किया कि मैं ठक गया। जो केंदा है उब देरे ठक रहे। आप जीनू जे कोई कहे के तुसी रिटायर हो गए हूँ ता कहल दे मैं ता आज तक ठक थक्या ही नहीं ता फेर रिटायर के में हो गया। गुर्सिखां दी चड़ दी कला ऐसी हुंदी है। काश असी भी सदा हसु हसुंते चड़ दी हैं कलां दी सुबा बड़ी बन जाए। ता गुर्सिखी दी अगला लेख है आराम असल आराम की अपने आप विच जड़ वस्तू है जिस विच मैसूस करन दी शक्ती ही नहीं। सरीर ना कदी ठक दया ते ना कदी अराम कर दया, सरीर केवल साड़े मान दा परचामा है, परचामे दा काम उकम मनना जा नकल करना हम दा, अपने परचामे नू कदी शीशे विट देखो, जे तुसी हसोगे ता परचामा भी हसेगा, जे तुसी रोगे ता परचामा भी जे तुसी बां उची करो ते शीशे के तुघ्डा परच्छामा भी अपनी बां उची कर देगा। जे निचन लग पाओ तो अध परच्छामा भी नचन लग पैगा। स्रीर मन दा परच्छाम जे मन खुश है ता स्रीर खुश, जे मन सुस्त ता स्रीर सुस्त, जे मन अरोग ता स्रीर भी अरोग, जे मन बिमार ता तन भी बिमार, अराम दी लोड साड़े मन नू हुंदी है, साड़े स्रीर नू नी हुंदी, जद साड़े मन नू परेशानी चिं चिंताव फिकर परेशानी दूर हो जाये ता स्रीर खुद बखुद तिला ते मिश्चिंत हो जाना है। अराम नहीं लेंड दिन्दी। ए बिमारी निवद गई है। कि अजकल दे जीवन चो बहुत इंसानानू पता ही नहीं कि असल अराम की चीज है। आम इंसान चिंताव फिकर जीवन दा एक जुरूरी हिस्सा समझ दे है। उना दे ख्याल अनूसार इंसानी जीवन विच असल अराम जा चैन नूँ प्रापत कर सकना असंभव है। वर्तमान समय तो छोट पिछले जमाने विच भी इस ख्याल दे आदमी हुन दे रही है। असल अराम नूँ फिर किस तरां लब्बे आ जाये ते कितो लब्बे आ जाये। असल अराम कोई वास्तविच चीज है वी के नई। इना स्वालादा जवाब सिरी गुरु गुरंद साब जीतों मिल दाए। असल अराम असल चैन जिसनल मान सदा खिडिया रहे ते सदा नमानुरूवा ते शक्तिवन बढ़िया रहे गुर्मतनू चंगीतरां समझन नपल मिल दाए। गुर्मतनू समझन वाडा ते उस समझ अनुसार जीवन बतीत करण्वाहला इनसान सदाली सुही होजान दे। गुर्मत अनुसार असल अराम ते चैन मन दे अपने अंदर है, मन तो बार नहीं, मन जद तक असल अराम बाहर दे जगत ते जगत दे पदार्थांच पालदा रहेगा, उस अदा निराशुन दा रहेगा, असल अराम जान सचा चैन मन दे अपनी उस हालत तों उपजद है, जद मन बाहर दे जगत दे पदार्थांच असरीर सुख चैन पालणों हटके, अपनी आप विच्चों उस सुख चैन जा अराम निकलदा मैसूस करेगा, जो इसनू सरीरक सुख अन जगत दे पदार्थांच कदी नीसी मिल्या, मन दे खलो जान दा के अर्थां, जद मन विच्चों हर परकार्दे फुर्ने, हर परकार्दियां, तरंगां, वेवज उठनियां बंध हो जान, उसनू मन दा खलो ना अप दे खाल, खलोता मन अंतर मुखी हो जान दाय, ति अपनी अंदर वर्त रई क्रक ना देखन योग हो जान दाय, खलोता होया, मन अपनी अंदर विराज्यन वाली महाशक्ती ब्रह्म नू छोंद है, ति इस जो विच्चों इसनू महाननद होंद है, इस महाननद वेच ओ अराम होंद है, ओ चैन ते तसल्ली होंदी है, जिस ता परच्छामावी जगदी पदार्था विच्चों नहीं मिला, इस अनंद सुख ते अराम नू मानन वड़ा सदा खेड़िया ते नवा नरुवरन है, इस असल अराम है, इस असल चैन है, सब किच करमें बाहर ना ही, बाहर टोले सुपरम पुला ही, गुर परसादी जिनी अंतर पाया, सुवंतर बाहर अगला लेख है, नकल, इंत्याना दोरान बच्चें विच नकल दी वदरी रुची साड़िक किरदार उतेक तबाहर, जिस तरती उते संसार नू सचा सुचा जीवन जिवन दी प्रेवना मिली, उसे तरती उते आज बच्चे अपने जीवन दी नी चूठ उते राख रहे है एक कोड बहुता सरकारी स्कूला विच ही है, इस तोए संकेत मिल दाया के बिमारी लाए लाज नहीं है, जे कर यतन किता जाये ता इसोते काबू पाया जा सकता, वदिया कॉन्वें ते पबलिक स्कूला विचे बिमारी बहुत काट नजरां दी या, इस तोए सिद्ध हुन जाये के इस बिमारी ले साड़े अध्यापक वदेरे जमेवार हम, गुरू दा रुत्बा स्माच बहुत उच्चा, रबनल मिलाप दा वसीला वी गुरू ही बनगा, अध्यापक बच्चे दी शक्सियत दियुसारी करदा, जे करो नी चूट फुरेबते हेरा फेरी उते देरना देंदे, एक को वार नकल मार के इंत्यान पास कीता जा सक्ड़ा, इस करम नो दोहराया भी जा सक्ड़ा, पर आखरता बच्चे दी ज्यान ने ही काम होना है, किसे ना किसे मोड उत्ते, अपने बल बुत्ते उत्ते ही मुकाबला करना करना, जे कर बच्चे दी पल्ले नाल सिख रहा होते नहीं पुझे आजा सकता पवेखवेट सरकारी नौकरियां होर वी काट जानी है निजी खेतर्च काम बेख्या जानदा जेकर एक वेरस फारश वाल नाल नौकरी प्रापत कर वी लेई ताम वी इस उते टिके रहां लेई काम दी लोड़ केंगे काम मोद ही किता जा सकता जेकर इंसान दें ढंदर ग्याल धाचानन पे निगुली गाँ लिए लाज की प्रिख्या केइंद्रा वी सकती नाल ने जड़ां दी कटाई माप पे अते द्यापक ही कर सकते हो। सब तो पहला तो नवे मनना पाएगा कि नकल नूत शाहिद करके वो बच्चियां दी पेरां विच कोहाडा मार रहे हैं। इंज बच्चियां दी सहायता नी हुँदी सबोना दा नुकसान हंगा। जे कर द्यापक बच्चियां दी सहायता करनी चौन दी हम तो पूरी लगन नाल अपनी जिम्मेवरी पूरी करन वन त्यान दा नुकसान दा अगला लेख है डर We invite what we feel, the same as by a different attitude of mind, we invite and attract the influence and conditions we desire. डर साड़ा सक्पों बड़ाती पुराना शत्रुए, साड़ियां अनिकां दुरकत नावां दी तेविच, डर दे जहरी ले जिरम पाय जान दे हम। साड़े दुश्मन कदे एड़े बलवान ने हुंदे, जिड़ा साड़े दिल विच उना दा डर, उनानू साड़े वास्ते बलवान बणा दोंगे। जिस मुश्किल तो डरो, वो दूनी ड्रोणी पास दिये। अगर लगातार डरी जाओ, तो सच मुच ड्रोणी होके वापर दिये। इंसान दियां, तमाम मुश्किला, इसे वास्ते मुश्किलां बणियां रहन दियां हम, कि इंसानों न तो डर्दा रहना। असी कई वार आपे गल आखी होएगी, ते कई वार दूसरेयां नों ही गल आखते सुने होएगा, कि जिस गल तो मैं डर्दासी ओही होके रही, इस वेट सोडा ने सच्चाई है, जिस गल तो डरोगे, ओही होएगी। इस ता कारणी है कि जिस चीज तो डर्देयां उदी हस्ती नों दिल वेच मन देयां, उदी ताकत नों तसलीम कर देयां। अगर लगातार डरी जाओ तो उस चीज दी हस्ती ते ताकत नों अपने वास्ते मजबूत कर रहे हैं। ते कैसा समा आजाएगा ज़द उस चीज द दुनिया चे नजरौन लगेगी। दुनिया चे नजरौन लगेगी। दुनिया चे नजरौन लगेगी। दुनिया चे नजरौन लगेगी। उसनों जिन्दगी दे सारे दुखा, सारे दुर्कटनावानों फते करंदा राज मिल गया समझे। गौनल सोचयां सानुपता लगेगा के वेर केवल डर्तों पैदा हुनगे। जिते डर नहीं उत्थे वेर दी कोई गुझाश नहीं। निर्पैव पुरश हमेशा निर्वेर हुएगा। चिंता फिकर भी डर्तों कुछ देहां। जि डर ना हुए ता चिंता थी फिकर नहीं हुँसा कदे। क्रोध लोब ते हुंकार भी डर्तों जनम लन्दे हुँँ। क्रोध दी लोबी ते हुंकारी मांदी तैच किते न किते किसे न किसे चीज दा डर्त छुपया बैठा हुँद। मजहबान दे विचार वाना, रिलिजिस साइंटेस्स ने डर्सबंदी बहुत खोज किते हैं। इन दी मालूम दा सिटा ए है कि जीवनों अपने असले, अपने केंदर, अपने रभ, ब्रह्म तो जुदा होन मगरों सब तो पहला रोग डर लगा से। इसने सब तो पहले अपने आपनों इकला मैसूस किता तो इस अकल पोने तो डर्या। उसे वेले तो ही जीव दिये कोशिश है कि अपने मुढले डर्तों जितते। पर अग्यांता जा साच दी ना वाकफियत इसनों डर्ते काबू नहीं कौन बंदी। इक डर जेस दा लेंदा है तो दस डर इनों हूर लग जांदी है। इंसान दी सारी जिंदगी ही डर्ते चिंता चुबती थुन दी है। इस तो ना राजा ना परजा ना तगडा ना माडा ना इस्तरे ना पुर्ष कोई अजाद नी। डर्ते यां शक्ला बदलनी या ना नीहां पर डर नी बदलना। बच्चे नू इनके आंदा डर है ता जवार नू रोजगार दा डर। गरीब नू फाक्यांदा डर है ता मीर नू दौलर दी लुटे जानदा डर है। गल की। जो विचार दी दूरवीन ठाणी देखिये ता इनसान जनम तो लेके मरन तक किसे न किसे डर दे माते है तो जियों दा नजर आएगा। उनानू होर डर ते एक पासे मौद दा डर भी नी रहन दा। सिरीगरु गरंद साहिब देविच निरपै होन दा तरीका। निरपै वाईगरु नू देखना ते समझना है क्योंके वाईगरु खुद पूरन तोर ते निरपै है उसते नाल जुडियां रूहां भी निरपै ह हो जाम दिया हाल। जोग वाळे मांदी सारी सोच शक्ती ते समा अजाईन जान दे हाल। उस सफलता तक पहुंची नहीं सकता। दुब्दा वाळे मांदा शांत ते संतुष्ट होना असंबवर। दुब्दा दे अर्थ कोश विच इस परकार लिखे हन। दुब्दा दो गल्लां जातर की वाँ विच्छोना, दोँब्दा विच्छों किसी इक ते मनदा नाटिकना दुब्दा है। इस वास्ते दुविदा जहे शत्रूतों खबरदार रेनां चाहिद है ते जल्दी तो जल्दी इस्तियां जड़ा नों अपने मन विक जों सदा लए पोट सुठणा चाहिद है सिरेगुरु रन सहे विच दुवदा रोग बारे इस तरह लिख्या है जो इस मारे सो करेया धिर जो इस मारि तसे विडियाईं जो इस मारे किसका दुख जाई ऐसा कोई जिदुवदा मार गवाब हैं इस जो इस मारे तिसको पौना ही, जो इस मारे सो नाम समा ही, जो इस मारे तिसकी त्रिसना बुजय, जो इस मारे सो दरगय से जय, जो इस मारे सो तनवंता, जो इस मारे सो कतवंता, जो इस मारे सो इजती, जो इस मारे तिसो वेगती, जो इस मारे तिसका आया गनी, जो इस मारे सो निश्चलतनी, जो इस मारे सो वडपागा, जो इस मारे सो अंदन जागा, जो इस मारे सुजीवन मुपता, जो इस मारे तिसकी निर्मल जुटता है जो इस मारे सुगियानी, जो इस मारे सहजतियानी इस मारी बिन थाई ना परे, कोट, करम, जाप, ताप करे इस मारी बिन जनम न मिटे, इस मारी बिन जमते नहीं चुटे इस मारी बिन ग्यान न होई, इस मारी बिन जूट न पोई, इस मारी बिन सब किछ मैड़ा, इस मारी बिन सब किछ जौड़ा जाको पए किरपाल किरपान दे, तिस पई खलासी हुई सगल से दे, गुर दुबदा जाकी है मारी कोहनानक सोग ग्रफ बिचारी अम्रची कान तो पहला, सिखान तो सिर्दी पेट लेन दा कल्बी तरजी दा असल मतलब सिखान दे गल्थ निस्चेती ओना दे मांधी दुबदा लेन दा सी, गल्थ निस्चेती दुबदा देन दे इवजविच सिखान गुरु कारतों अम्रची दात पली सी अम्रत चकन मगरू सिख दा नाम बदल जांदे, सिख दे पिता दे माता दा नाम बदल जांदे, सिख दे जनम पूमी बदल जांदी है, सिख तो सिंग बन की उदे पिता साहेब गुरू गोविन सिंग बन जांदी हैं, ते माता साहिप कौर जी बन जांदी हैं, ते जनम पूम अर्थ है कि आम रच्छकन मगरों सदा अनन्दपूर दावासी है जित्थे सिवाई अनन्ददे चैन दे सुक ते खुशी दे होर कुछ नहीं इस अनन्दपूर सहाय विखे चिंता नहीं फिकर नहीं विमारी नहीं मुड़ा पानें मौत नहीं इनन्दपूर खालसे दे मंदि उस उच्छी अवस्था दा नाम है, जो के खालसे नो स्री वैगरू जी दा होन जब बढ़न करके मिल दिया। ज़द खालसे नो गुर्बानी दी विचार तो पका युकेन आ जाए के उसरी वैगरू जी दा खालस है, उदा माता पिता स्री वैगरू जी हन, ता फेरे विचार सुते सिद परगठ हुंदी है, जे कर मेरा फिता सिरी वैगरू जी हुंदी, ता मैं सिरी वैगरू जी दा पुत्तर हैं, ते सिरी वैगरू जी दियां सब सिफ्ता दा वारसा, जो सिफ्त सिरी वैगरू जा है, मेरे विच सुते सिद सदातु है, खालसे नू गुर्बाणी दस दिन दी है कि उपुत्तर ता सिरी वैगरु जी दा सदातों सी पर अपने रिष्टे नू पूल चिता सी उन्हा म्रच्छा कि उन्हों वैगरु दे पुत्तर होंगा रिष्टा फेर दिरडाया गया फेर खालसे नू पता लागया कि जमें सागर ते उस दी लैर कदे वकरे नहीं हो सकदे जमें सूरज ते उधी किर्न कदे लैदा नहीं किते जा सकदे उसे तरह खालसा स्री वैगरु जी तो कदे न खेड़िया नहीं जा सकदा खाल सा सदा वाईगरु जी का है तेस रिष्टे दे परताप नाल खाल से दी हर मैदान खते है जद खाल सा अपने तेसरी वाईगरु जी दे अत्तुर्ट रिष्टे उत्ते द्रिडता नाल ड्राट जावे ता फिर उसते फॉलादी मान विचों दुबिदा, दुचित्ती, संसा, परम, डर, शक, पाप, रोगता ते मौत खुद बखुद लोप हो जाने आदा बदी ते माया दी हस्ती वाईगरु जी दी गैर हाजरी विच्ची वजूद चौंडिया ते वैगरु जी दी गैर हाजरी च पलदी ते जवान हुंडिया पर जद खाल से दे मन्च पक्का विश्वास आजाए के सिरी वैगरु जी सर्व शक्ती मान सर्व व्यापक ते खाल से दे हर वक्त हर हालत चंग संग उस्ते राखे प्रति पालखन तफिर दुबदा परम दर्शक बेविश्वासियाद वास्ते खाल से दे मंच खलोन दी थाई नी रेंदी खाल सा द्रड़ता दी पिजियों दी जाग दी चल दी फिर दी तस्वीर बन जाला दुबदा मारंदा मतलब है माया ते बदी नू सिरी वाईगरु जी दी गैर हाजरे जानके सदा ले माया जा बदी वलो मू मोड लेना सदा हर हालत विच वाईगरु ते प्रोसा रखना सदा चड़ दियां कलांच रेना ते सदा नेकी ते उपकार दा जीवन बतीत करना सर्ब कल्यान सुख सैज निधान जाके रिदै वसै पगवान रोग सोग सब दोख बेन सै जप्त ना मुरारी काल कंटक लोग मो ना सै जी जाके प्रप बसै उक्त लिखे गुर्मदे मुडले सिदान थान जो गुर्मक इनानू गौन अल पढ़के इनानू मंच वसाईगा तेना सिदान तान उसार इस जगत रचनाच अमली जीवन बतीत करेगा उसता लोग ते पर लोग दोए सुहे ले होंगे वो कुछ चिर्दे अमली जीवन बाद अपने आपनों वैगरू वर्गा सुखी बेपरवा निश्काम निर्वैर निर्पा निर्पैत इस शक्तिमान मैसूस करेगा तानवाद अगला लेख है आसा माहे निरास रही जैं इस संसार्च जोवी कोई आया है वो जीवन पर कुछ न कुछ लोचदा रहन दे इक लोचचा पूरी होंटे होर प्रापत करन दे इच्छा मनुख दे अंदर बणी रहन दे जो दस वस्तुमां प्रापत करवी लवे त मिले तो परमात्मानाल गिला कर दे कोई विरला ही मनुख होएगा जिस्ते मांच आसा न होए अग्ये वदन दा चान न होए जीवन विच और प्रापतियां करन दी इच्छा न होए असल च संसार चलदा ही आसा बद्दी है दूसरे पास एवी क्या जांदा है कि मनुख दे दुखांदा कारणी है अशामा है कई वरी ता उस सेवा थोड़ी करदा है मंगदा बता है जोदो प्रापत नहीं हुंदा हो दो विल लांदा है तरलो मच्छी हुंदा है दुखे हुंदा है मनुख दी जिड़ी आसा पूरी हो जाए छेती अनुपोल जानदा है ते एक और प्राक उली स्वारी दो जया जोड़ी करुके कशिर्ब मंगदा है असल्म से जग विच आसा अंक मंजी रोकल मांचीं करुब जोड़ी होग मैं जोड़ी पर बिना पागांदे ते बिना परमात्मा दी बक्षिश दे उ कुछ भी प्रापत नहीं कर सकता जे बहुत तेरा लोची है विन कर्मा पाया ना जाएगा वड़े वड़े राजियां ते महाराजियां दी त्रिष्णवी नी बुझ दी पामयो जिन्ना मर्जित अन्पदार्थ प्रापत कर्लें वड़े वड़े राजन अर्पूमन ताकी त्रिष्ण बुझी मनुक आसा ते मनसाच डुब्याई संसाच तुरही जा रहे है आसा ते मनसा देविच फसिया मनुक की कूर करम कमाँदा है तो ऐसे बुरे रोग चो फसिया होया है आसा मनसा कूर कमाँदा है रोग बुरा बुरे आरा है बुरे आरा है उन्स सुवाल पैदा हुन दे कि की मनुख आसा रहत हो सकद है की मनुख दे मन्दी स्थितिय जई बन सकद है कि उदे मन्च कोई आसा मन्च उत्पनी नो होगी नई ऐसा संभव नहीं है जब तक मनुख दे स्रीट स्वास रहेंगे वो कुझ ना कुझ लोच दा ही रहेगा फिर इन इच्छामा दे विच रहेंदिया मनुख गुर्बाणी अनुसार के में जीवन जी सकद है गुरु साब ने दा बड़ाई वदिया टांक दस्या फुर्मान है आसा मही निरास रही जै पाव मनुख इच्छा करे यतन करे अर्दास करे पर इस सब दे बावजूदो मन करके इस गल्ली त्यार रही कि हो सकद है उदे इच्छा पूरी ना होई इच्छा दे विच निरासा रहे एक विलक्खन राह है एक सुचजा जीवन तांग उजीवन विच्चंगिया वस्तांदी ही आस करे आसा अंदर सब को कोई निरासा होई नानक जो मर जीविया सहला आयासो गुर्बाणी नाल जोड़िया गुरु वल मुक केतिया मनुक गुर्मुक बनदा है ते अजय गुर्मुक मनुक गुरु दे वुकों विच रहेंदिया निरास रहेंदे हैं दूजे पास से मनमुक आसा दे विच डुबे भून करके दुख प्रापत कर दे हैं आसा विच अत दुख कणा मनमुक चित लाया गुर्मुक पए निरास परम्सुख पाया जब आसा अंदेशा तब ही क्यों कर एक कहें आसा पीतर रहे निरासा तो नानक एक मिलाया इसते नाली गुरु साथ एवी फुर्मान कर दे हन कि अपने मन दियां बहुतियां सामानूं रोक के रखो बैती मन सा राखो बात तन्वाव अगला लेक है जेकर जेकर तो दुनियावी द्रिष्टी कौन तो बड़ा सुखी है सब आराम तेरे पास मौझूधान नौकर, चाकर, मित्तर, दोस्त, इजज़त, बाग, परवार, कुठियां, बगीचयाद, सब कुझ है फिर भी उस दातार नो जिसने सब कुझ बख्षिया है कदी मनों नहीं पुलानां चाइद है दातानू वेख्वेख के तैनू दातार सदा याद आउनां चाइद है ऐसा करन नाल तेरा दुनिया भी सुख काइम रहेगा जेकर तू बड़ा गरीब है खान पींदी भी तंगी है ते लोडान तैनू बड़ा तंग कर दिया हैं जेकर तेरा कोई कम काज नहीं जिस कमनू तू हत पौना है उससे विच बजाए नपे दे काठा पेंदा है जेकर तेरे पास कोई नोकरी नहीं कार विहार करन वास्ते तान नहीं ते मंगया तैनू कोई उदार देन वास्ते त्यार नहीं ताइस हालत वेच जेकर तू करतार दी शरन सचे दिलते परोसे न लावें, ते सचे पाशाकाल पुर्ख नू याद करें, ते अपने अंग संग समझे ता तेरी गरीबी अमीरीच बदल सकती है। वाईगरू कारण करण, creator of causes है, वो ऐसे हालात पैदा कर सकता है, जिस तो तैनू लाव पहुंचे ते तेरी गरीबी अमीरी बीच ते नाकाम्याबी काम्याबीच बदली जाए। जे कर तू राजा है, पात्षा है, तेरी पास बड़े खजाने ते बड़े लशकर हन, बड़े बड़े महल हन, ते मेलांच सुंदर इस्त्रियां हन, तेरी आठ पैर रंग रलियां ते तमाश्यांच गुजर्दी हन, चिंता फिकर तेरी नेडे नी आउंदे, तेरा खुकम कोई नी मोड़दा, तेरा मुकाबला कोई नी कार सकड़दा, फेर भी तेनू अपने पैदा करनवाले अगे नियोना ते उदा शुकर करना चाहिए, तेरी एश ते खुकम दी जिंदगी ने तेनू सुखा दा गुलाम बना अबिदा, इस्जत, हकुमत, ताकत, शोरत, दौ संग रलियां तो बगैर, तो बड़ा दुखी मैसूस करेंगा, ते एक दिन ऐसा जरूर आउना है, जदके तेरे पास से सब कुछ नहीं होएगा, काल अगे रायत ते राजा किसे दी पेश नहीं चाल दी, तेरे तो पहले होए, पादशा, राजे, खुकमरान नहीं रहे, त वी ज़रूर सब को छटके खालिया तो, इस जगतों जाना है, उस विले तेरे नाल, तेरे करतार तो सिवाहोर किसे ने नहीं होना, क्यो ना होन ही करतार दा दास बन जाएं, क्यो दा जिसने तेनू राजपाग देता है, शुकर करें, ऐसा कर नाल, तेरा राजपाग भी रहेगा, ते जद मौत तेत्थों तेरा सब कुछ खो लाएगी, उस वक्त तेरा करतार, तेरे नाल, तेरा रखाती सहारा होएगा, जेकर तेरे उत्ते कोई पारे मुसिबत आन बनी है, ते उस तो निकलेना दा कोई उपा नजर नहीं होना, जेकर तेरे दुश्मन बड़े जबर्दस्त ते तेत्थों किते ताकत वर हन, ते तेरे लिए उना दा मुकाबला करके उना ते गल्बा फोना संभव दिसते, जेकर तेरे या मुश्कलां ते उकड़ाने तेनू निराश कर देते, ते तेरे विच मुसिबत ना लड़ंदी हिमत नहीं रही, ता याद रख क ते तेरा अजेवी वाडविंगा नहीं हो सकता, प्रबुदी शरन सचे दिल ते द्रिड़ क्रो से नल पकड़ के देख, तेरे या मुसीबता तु एंदे पहाड़ वांद उड़ जाने जेकर तु बड़ा स्याना ते अकलमंध हैं, जेकर तु बड़ा ग्यानी ते चातर है जेकर तु बड़ा तपस्वी हैं, ते रिदियां सिदियां तेरे वास्ट रहाँ, जेकर तु बड़ा आलम फाजल जा संत महात्मा हैं, तै जान के शुकर कर, कि सब कुछ करतार दी मेर्दा सद कै, जिसने दूसरे इंसाना नानो तैनु स्रेश्टता बक्षी हैं, जेकर जेकर तु अपने करतार दास्पण के याद वेच जीवन बतीत करना चौन हैं, जेकर तु जीवन ते मौद दे पेदनों जानके सदा अमर होना चौन हैं, जे कर तु जीवन मरंदे पैपी तो गेडवी चो निकलना चौना हैं, जे कर तु अपने कर्तार वर्गा सुखी ते निर्पाउ होना चौना हैं, ता अपने अंदर चाती मार के देख के तु कौन हैं। अगला लेक है आजादी अते सुख जद हिंदुस्तान अंग्रेज दा गुलाम सी, ते इस गुलामी तो चुटकारा पौनली, अनेक परकार दी कुर्बानी दे रहा सी, ता बहुत सारी हिंदुस्तानियान विंज जापता सी, कि जद अजादी मिल जाएगी, ता ओ ते सारा देश बड़े सुखी हो जानगी, क्यो इस निष्चे दे हां के हर एक देश दा ते हर एक देश वासी दा जमांद रूहा का जादी हैं, ते पावें कोई देश अजाद हो के भी सुखी ना हो सके, फिर वी उन्हों अजादी रहनां चाहिद है, ते राजनी ते गुलामी नड़ों, राजनी तेक सुतंतर ता हालत विच चंगीत हर कीमत उते सस्ती है। एपर असी बहुत सारे पारत वासी इस ख्यालना शुरू तो इस सैमत नहीं हैं। कि हिंदोस्तान दे आजाद होंते हिंदोस्तानी पूरे सुखी हुए हैं। साथे इस ख्याल दी पुष्टी दुनिया दा इतिहास कर दा है। हिंदोस्तान अज जाजाद होया पर बहुते सारे देश ऐसी हैं किड़ी सदियां तो अजाद चले आउने हैं। इंग्लेंड, फ्रांस, अमरीका अज सदियां तो राजनी तेक तौर ते पूरे अजाद हैं। पर देखन चौन है कि सदियां तो अजाद होन दे बावजूद, अमरीका अइंग्लेंड ते फ्रांस दे वस्नीक सुखी नहीं। उना पास खांड ते पैनन वास्ते काफी कुछ होन दे इलावा जीवन दे होरने काराम ते आईश्चा हन पर फेर वियो सुखी नहीं। इस बंद चसी एक अमरीका अजाद लोक राजनीतिक तौर ते नीत रखी करके भी सुखी नहीं हो सके ता हिंदोस्तान दे वस्नीकन वा अपनी राजनीतिक अजादी तो पूरन सुखी होन दी आश्वी सदा निराश रखे गी। इदा पावे नहीं के हिंदोस्तान ने अजादी हासल करंट कोई गल्ती किती हैं जा हिंदोस्तान दी अजादी हिंदोस्तान यानू अग्गे नाणू वदेरे सुखी नहीं बनायेगी हैं असी मन्द यांके आर्थक तोरो ते हिंदोस्तानी अग्गे नाणू कुछ वदेर पर असे येवी जान गया। आर्थिक तरक़्ी ने सच्चे अर्थांच सच्ची नए बणाया तो हिंदो स्थान ये जान प्रेंगी हुआ। ये दा की कारणा, आम लोग का दी पोल ये है कि अपने आपनू केवल सरीर मन देखन ते सरीर दियां जरूरता पूरियां हो जानू ते अपनियां जरूरता पूरियां हो गयां समय देखन। ऐसे लोकानू जे खानली रज्वी रोटी मिल जाए, पैनली चंगे बस्तर ते रैननू चंगे मकान मिल जाण। तो उसमाई दे हन के पूरे सुखी हो गए। एप पर इंसान केवल स्रीर नहीं। स्रीर ता एक चोटा जगी समझ है। स्रीर नलो वदेरे जरूरी इंसान दा हि जानते भी आपने आपनों पूरे सुखी ना वेखंता होनानों हैरान नहीं होना चाहिए। इंसान नू जित्थे स्रीर नू कायम ते सुखी रखनली खुराक कुशाग ते मकान दी लोड है। उत्थे मन नू सुखी ते बलवान रखनली उत्तम खिया लांजी जरूरत है। जिवे स्रीर नू चंगी खुराक बलवान ते सुखी बनाओ दी है। तिमें मन नू शुब ते पुवित्तर ख्याल सुखी ते बलवान बनाओ दी है। इस तो इलावा आत्मानू सुखी ते बलवान बनाओ वास्ते कागरता ते लिवदी जरूरत है। ज़त तक इंसान दे तिन हिस्यां स्रीर मनते आत्मानों पूरी रुजाना खुराग नाल मिले, इंसान कदे पूरे तौरते सुखी संतुष्ट ते खुश नहीं हुंदा। देशती अजादी इंसान दे स्रीर नों सुखी वनाउंच काफी मदद कर दिया। अजाद गौर्मेंट अपने देश्वासियां नों चंगी ते पूरी खुराग, चंगी ते काफी बस्तर, चंगी ते हवादार मकान ता दे सक दिया। पर देश्वासियां नों हिर्स, लालच, नफरत, गुसे, डर, चेंता ती हंकार दे पंजेतु नहीं छुडा सकते। राजनीतेक अजादी देश वासियानूं काम, क्रोध, लोग, मोते, हंकार दी गुलामी तो अजाद नहीं करा सकते। पारत वासियाने अगर सच्चे अर्थां वेच अजाद ते सुखी होना है, तो अनानू राजनीतेक अजादी मिलन तो मगरूवी, पारत वर्श वेच हो चुके रिशियां मुनियां, गुरुआं, पगतां, संतां ते फकीरां दी शरन वेच ओना होएगा। असल सुख, असल अजादी, असल पात्षाही, मां पुर्खांदे चर्ना विचों मिलिया कर दिया, केवल देश दी राजनीतिक सुतंतर तातों, नई, तान्वाद। पाफ्ट पुन जानने की बदी सब तर्म ग्रंथां चे लिखे है के इंसान नूँ पाफ्ट जा बदी नहीं करने चाईदी, ते पुन जा नेक काम करने चाईदे हैं। सिरी गुरु ग्रंथ सहे विचता इत्थों तक लिखे है, नर अच्चेत पाफ्ट ते डर्वे। इस दा पाव है के पाफ्ट सुपने जा ख्याल विच्वी नहीं करने चाईदे। कई बर साधेले ये फैसला करना मुश्किल हो जानता है के केड़े केड़े करम पाफ्ट हान ते केड़े करम पोन हान। केड़े करम करने ते केड़े करम नहीं करने चाईदे। आम तौर ते खुद गर्जी, चूट बोलना, तोखा देना, बेनसाफी करनी, चोरी, डाका, खोन कर देना, मुकर जाना, नफरत करनी, पराया हक मारनाद, पाप ते सच बोलना, प्यार करना, इंसाफ करना, बचन करके निबोना, संतोग, दयाब, काराद, पोन जानने की दे कर करम, गीने जांगी, पर कई ऐसे करम भी होंदे हां, जेडे कन्या दें ख्याल विच चंगी ते कन्याम दें ख्यालच मारे हुंदे हां, जो में, कि गांदी कुरबानी, मुसल्मान देंख भ्यालच सवाव उन हैं, ते हिंदुह देंख पाप, जा नंगे सिर्ग गुर्दव पर कईया दे निस्चे अनुसार बहुत यह पलाई वास्ते किसे कादमीनल बेंसाफी करनी उसमों नुकसान पॉन जाना जा उदे जान ले लेन कोई माड़ी करने ही इसे तरह मास ना खानवाली मास खाना बड़ा पाप समय देहां इसे तरह वेह के अंड़िट करना कईया स्वाल पैदा हुंद है कि की आतम साइन्स विच कोई ऐसा असूल है असूल जा गुर फॉर्मूला है जिदी वर्तोनाल गुर सिक नेकी ते बदी विच पोन ते पाप विच जान चंगे मंदे कर्मा विच नखेड कर सके ते उसनों सफल जीवन बतीत करन चे सहाइता मिली सब तो पहली याद रखन वाली गाली है कि कर्म करंदे पिच्छे जो कर्म करन वाले दी नियत हुंदी है उस नियत उत्ते ही करंदी उचता जा नीचता दा फैसला हुंद है जेकर डाकू छुरा मारके किसी आदमी नू जखमी करे तो बड़ा माड़ा करन है यह पर जेकर डाक्टर किसी मरीज नू बेहोश करके ऑपरेशन वेले तेज छुरियानल कंटा कंटा उस मरीज नू जखमी करदा रहे तो बड़ा नेक करन है क्योंके डाकू दा मनोरत चुरा मार के आदमी नो लुटना है पर डॉक्टर दा मनोरत चुरा मार के आदमी नो राजी करना है उपरो देख्यान डाकू ते सरजनी कोई काम कर दे हैं एपर क्योंके दोहां दी नियत च बड़ा फरक है इसलिए इक दा करम अत्मलीन ते पाफ है ते दूसरे दा करम अत उच्चा ते पुन है गुर्मत गुर्सिक लेई पुन पाफ विच फर्क देखन लेई खोर सुनेरी असूल काईन कर दिया गुर्मत अनुसार गुर्सिक दा अंतम निशाना सिरी वैगुरुजी दा रूप होना है दूसरे अर्था मिच गुर्सिक ने अपनी अंदर के वल ओ गुर्ण जा सिफ्ता पैदा करनी है अनु जो गुर्ण जा सिफ्तां वैगुरुजी विच हन गुर्मत अनुसार जगत रचना दे अंदर जा बाहर वैग्रुजी पूरन हन ते गुण्ने दान गुणा दिखान हन जा वैग्रुजी नल अपेद होया गुर आत्मा पूरन है गुर्सिक लई वैग्रु रूप बढ़न वास्ते ज़रूरी है कि ऐसे करम करे जो वैग्रुजी दे सुबा नेचर दी अनुकूल होन ते ऐसे करम ना करे जो वैग्रुजी दे सुबा दी उल्ट होन सिरिग्रु ग्रन सार जी वेच बहुत ऐसे शबद हन जो वैग्रुजी दा सुबा जा वैग्रुजी दे खुशिया अभ्यान कर दे हन इना शबदां तो गुर्षिक नुकू वैग्रुजी दियां सिफ्तां दा पता लाग जान दे ते अपने करम दा रुख मोडल लेई रोश्नी मिल जान दे इसले गुर्षिक नुकू करम करने चाई दे हन जेडे स्विच सदीवी जीवन दा निश्चा दिरड़ाओन ते मौ आप दे प्यात वजाद करने इसे तरांग गुर्मत अनुसार वैग्रुजी द्यालू हन सर्वशक्ती मान हन नवतन ओल्वेज फ्रेश हन सदा जवान हन जैसा के पूरन पुर्ख नवतन नित बाला हर अंतर बाहर संध रखवाला इसले यो गुर्षिक जिसने अपने सामने वैग्रु रूप होन अपना दर्श रख्या है वो अपने निश्च्यानू अपने मूल अपने अप्टी स्री वैग्रुजी दी फित्रतों ते टालदा है ते अपने आप विच वैग्रुजी दी जोत देखके सदा जवान ते हर्या रंदा है ऐसे गुर्षिक लेई सदा च जूर होन करके बदी वास्ती रेंड दी कोई थान है इके वल अग्यानी मान वेच वाई ग्रुजी दी गैर हाजरी करके जम दी ते गैर हाजरी वेच छी पड़ दी है जिमें रोश्नी दी गैर हाजरी वेच हनेरा प्यादा होन दाय ते प्यानक लग दाय ते रोश्नी दी आपी अपने नेस्थी चे गायब हो जानगा। इसे तरहं ज्ञानवी होने मन विच वैग्रुजी बी ग्यार हाजुरी दा ख्याल कायम रन्दा है। जद मन ज्ञानवन हो जाए जाँ जद मन नूपता लग जाए के वैग्रुजी मिरी अंदर बाहर हर पासी रवे होई हां। तब बदी दे मन विच टिकन्दी कोई थाई नी रवी हर बिसरत सदा खुवारी। गुर्मत अनुसार, चिंता, फिकर, डर, तृष्णा, वैर, विरोध, थोड, दुख, संताप, बिमारी ते मौत आद। सब अग्यानी मान विच रेनवाले दुश्मन हन। जिस मान विच वैग्रुजी दी मजूद गीदा अग्यान हो जाए, उस मान विच जो उतले सब दुश्मन खुद बखुद सदाले निकल जान दे हन। अते, वैग्रुजी दे गुण, जो साड़ी असलियत जा मूल है, खुद बखुद पैदा हो जान दे तना। ते साहिप की टेक नानुक मनेमा हो, जिस सिम्रत सुख हो ही, सगले दूख जाए। उक्त विचार सानुए सुनेरी असूल दर सौंदी हन। के वैग्रुजी दे सुबा दे उट करम करने पाप जा बदी है, तो वैग्रुजी दे सुबा दे अनुकूल करम करने फोन जाने की है, साड़ी करमा दी कस्वटी वैग्रुजी दा सुबा है, वैग्रुजी दा गुण जा सिफता हन। अग्ला लेक फरीद्धा बुरेदा पलाकर फरीद्धा बुरेदा पलाकर गुस्सा मानना हडाही देही रोग न लगली पल्ले सब किछ पाई शेकफरीद्ध्जी दे उक्त महावाग रोजाना जिस्दगी देच मेल्यांच फसी हुए इनसान में रोशन मोनारिवां सुख ते सलामती दारस्ता दिखोंगे हैं जिन्दगी देच मेले की हाँ, जाद ए समझ आ जाए, ता पता लगेगा कि शेक फुरीजी दे उप्त महवाद, कि में तपे हुए, हिर्द्यानू सीतल बढून दे सम्रथा रख दे हाँ, इंसान दी पूरन सुखी बणन दी इच्छा दे रस्थे विच बदी इविल विच इ जादा कर दिये, इंसानों किसे विले इंज जापद है कि इस सब्वे अचारक जगत वेच बदी एक बड़ी परबल ते अजित शक्ती है, इत्थो तक कि इंसाना दी बोगेंती निराशों कि बदी दी उलामी करन लग जान दिये, ऐसे व्यक्तियां दा आम करके ए ये यकीन हुन दै कि जगत वेच निकी ते बदी दो महान शक्तियां है, जिना ना ले इंसान दा वास्ता पैना ज़रूरी है, जाद दूसरे अक्राम वेच इंसान ले बदी तो छुटकारा पाखे, पूरन सुखी होना असंबब है, पर फ्रीद जी वरगे महापुर्शाने कानू ना नुसार जीवन बतीत करनवाळा होवे, ता उसती जिन्दगी विच्चों बदी उक्का ही लोग हो सकती है, क्योंकि जिन्दगी दा सोमा वैगरू आप बदी तो रहताते अनंद मही हस्ती है, इस वास्ते इस परम अनंद मही हस्ती तो उत्पन होए, संसार विच वैगरू जीदियां सिफ्तां दा परबल होना लाजमी हो, इस करके निक्की गुड्नेस तो वैगरू जीदी जात दा सही परकाश, इस जगत वेच सब तो वड़ी ते सर्व शक्ती मान ताकत है, इस ते मुकाबले उते बदी कोई शक्ती नहीं रखती, सिरी गुरू अर्ज इस तो वेच बदी कुझ नहीं, तेरे उल्टने की एक महान सधीवी शक्ती है। कतावे, कतरंपे ताकी तुन मुहे गोपाला तै सहज अखारे अने कनंता इंसान क्योंके वैगरूदा पुत्तर है इस करके उदी अपनी नजर्च महान शक्ति है ये जिस नजरनाल जगत रचनानू देखे उसे तरह दी बढ़के इनू नजराँ देखे जद अग्यानता दी नजरनाल इंसान जगत रचनावल तके तैनू पाप, दुख, विमारी, मौत, चिंता नजराँ देहन तर क्योंके इस सब कुछ इंसान दी सुमे वैगरूवेच नहीं तैस करके इंसान दी जात, जान, फित्रत वेच नहीं इस करके इंसान नू कुदरती तौरते बदी ते बदी दियाँ शाकावाँ पाप, दुख, विमारी, मौत, तों किरना है जद इंसान अपनी असलियत दे ज्ञान नालेस जगत रचनानू वेखदा है तो नेकी नू हर्थां ते पारू ते शक्तिवान अन्भूद करता है फ्रीज जी इसे लिए इंसान नू संबोधन करके आखदे हन कि तौ बुरे दी बुराई दा ख्याल ना कर जब बुरे दी बुराई नू सच्चा ते शक्तिवान ना समझ बुरे विच बुराई बुरे दे अग्यानी होन करके है बुरा अपणी बुराई दे कारण अनेक परकारदिया तकलीफा उठा रहे है बुरे नू बुराई वरगा रोग अत लाचार ते परेशान अग्यी कर रहे है इसले उस ते रैम कर उन्हों रोगी ते लाचार समझ ते उस नाल बिमारा मांग हम दर्दी ते शुप आवना मला स्लूप करूँ बुरे नाल बुराई करनी बुराई जा बदी दी हस्ती नू परवान करना है ते बदी नू परवान करना अपने रब्बी पैदाइश्तों मुन कर होना है फरीजी फरमाँ देहान के बुरे नल पला स्लूप करन वाड़े उते बदी ना अपना हमला कर सक दिया न दुखी बुना सक दिया जिस आदमी दे निश्चे विच बदी नू कोई थान ना होगे उस आदमी दे तन उते बदी किसे रोग दी शकल विच जाहिर नहीं हो सकती तक खेडा नजर आईगा जिस मन्च बदी ना होगे ते अपनी असलियत दा ज्यान होगे जाद जिस आदमी नू यकीन होगे कि वैगरू दी जोत होन करके सदा नेकी ते खुशी दा सोमा है उस आदमी दा जीवन सर्व सुखां सर्व खुशियां दा पर पूर जीवन उस आदमी दे पले दुनिया दियां कुझ न्यामताओ दी बर्कता आण पर जादू अगला लेख है आपाचीनिये लुक, ठिंक, बिहेव अपाचीनिये दा पावर अपने आपनू वेखना, पर्कना, समझना, अपने आपनू जानना ते फिर संवारना, होर संवारना, शिक लेए जरूरी है। लेए प्रती सुचेतां था बीबियानु भी समझाओं दी लोड़ है। कुदर्ती स्वखपन दा मुकावलाने ब्यूटी पारलरां वेचे जान वालियां समझदार बीबियां। ए मन्दिया हान के उगलत राजफास ने यहान। जिस्चो निकलना संभवता नहीं पर उक्षा जरूर है। इस करके पहली वारी ही ब्यूटी पारलर दे दरवडंतों पहलां। सोचो, सोचो। दुजी गले सिखह वांग सोचू। पलाजी, पुलाजी, पाणाजी। सिख दी सोच वेच सर्व स्रेष्टा, एक्सिलेंस है, सिख ने हर मैदान, हर खेत वेच मोरी बढ़ना है, दुजे जा तीजे था देने, तीजा पक है सिख वांग विहार करो, बिहेव लाइका सिख, हेरा फेरियां ते ठगिया ना करिये, लोडवंदा दी मदद करिये, बास रफ्तार ते गड़ी नांच लाइए, लाल बती दाते आन रखिये, लोडवंदानों होन दान करिये, अव आपाचीनिये ते प्रंग करिये, असी सिख वांग दिखांगे, सिख वांग सोचांगे, ते सिख वांगी विहार करांगे, वे लुक लाइका सिख, थिंक लाइका स अगला लेख है, खुशी, एक अंदरूनी तजर्बा, फरीदा बुरेदा पलाकर गुसा मानना है, प्यालस्टाई नहीं किया कि जे तुसी खुश रहना चौंदे उता रहो, ये आम लफ़ जिन्दगी दे बहुत ही खुश रहने फलस्पे नो, दर्स सौंदे गाल, साड़े चार चुफेरे दर्या, कुदरत, नदियां, पहाड, जानवर ते पौदे खोशां, ते बेखाद खुब सूरत ही, परे सिर्फ इंसान ही हन, जो कदे उदास्ते मयू सोजांदे है, आउना कारणां दी परचोल करिये जना करके मनुख ना खोशो जांदे है, ए कारण ह किसे अपने दी मौत, गरीबी, रुजगार दा ना रहन, बेमारी, तलाग, इंत्यां श्पेर होना, अपने मिथी होई निशाने नू प्रापत ना कर सकना, जा आपसी रिष्ट्यानियां समस्यामा आद, अज संसार पर देविग्यानी ए तै करंदी कोशिश कर रहे हन, कि की उपर लिखिया मशूर वाक्या, किसे इंसान दी बदकिस्मती दा नतीजा हन, जा कुछ होर, इस तो वी वदेरे हैरानी वाले तत ए हन, कि जीवन विच होन वालियां इकटनावां, कई इंसाना ले असे त गंबीरता नाल, असर अंदाज हों दिया हन, जादके होर इसनों ब इनानाल दुख मायोसी ते उदासी दा प्रड़ावा मनुख दी विहारत बेतरती बीती, हालाता देनाल समझाओता ना कर सकन दी, कमजोरी है, खुशी केवल एक मनोवी ज्यानक जा पावनात्मक मुद्दा नहीं, सगोई साधी स्रीर वेच हो रही इक रसाइनक किर्या वी ह बच्पन आम तोर ती ज्यादा खुश उगवार हुंदे के बच्चे वड़ियां तो ज्यादा खुश रहन दी हन। इस ता बच्चेयां विच विज्यानक कारणी है कि एक नविकली किसम दा रसाइन एंड्रोर फिन जिदी के बच्चेयां विच बहतात हुंदी है दे करके बँच्चे विदे रेखोष रेंदी हम जिवें जिमयों वड़े हुंदे हम वद्यां जिम्यवरियां धे तना करके इना रसाइनांदा बढना खूलीबडी कट्डा जाहन दौच सरीर कसरत दे ते हत्te इंकाम करन नाल विये ना रसायना दी मिकदार दा सरीच वद्धा हुंदा। ए मनुख दे हालात मुदाबक काल जान दे गुण जाने राष्ता दे मुखारत हासल करन दे सम्रथा दे निर्बर करदा। दो जैत दी अन्होंद नहीं। पर सोच ते नजरिये विच बदला लेाके जिंदगी नुखुश नमा बढाया जा सकता। जिंदगी दा दुखात ए नहीं के बहुत छेती खतम हो जान दी है बलके ए है के असी यनुशुरू करन लेही बहुत देर लगा रहे हैं। अगला लेख है अजोकी जीवन जाच। सेतमंद जीवन पुद्रत दा अन्मोल तोफा है। अते इस रहमद्दी संबाल्दा कारजवी साड़े अपने जिंदगी दें। अरोग सरीर मुश्कल समावी सेजे लंगा लंदें। ते रोगी सरीर नो सदारन जुकाम होन दी सूरत वेच मक्मली बिस्तरावी चंगा नहीं लंगा। अजवी पुराणे बजरुग गलां कर दे हमके आई नियां बिमारियां पता ने कि तो आगियां। साड़े वेड़े था बिमारियां बमोरियां दा पता ही नी सी हुनगा। ये ठीक है कि मनुख दी आस्त उमरवदी है कि मौत दरकटी है थी कई गंभी रोग गांते काबू पाले आ गया। जेस ता के इलाज पहला मौत ही हुनदा सी पर पुराणी थी हुनदे सेथ मन्द सरीरां विच फर्क पर तक नजरांगा। साड़ी कम करन दी समरथा काट गए ये थी चेती थकन लगता है। ये दा कारण है साड़ा जियों टांग। पहलां चंगी खुराक दा मतलब सी दोध के ओते बदां पर लोग कामवी रज के करदे सन। और तां स्वेरे मून नेरे दोध चोके मदानी लाके बैजानी आसन। पशुवांदी संबाल, परवार्दी रूटी पाणी, पांडे, कपडे, स्पाई, बच्चे आंदी संबाल पे हूर तिन्ना निक्सोत। कोई कम करन वली माई नहीं बार नहीं, बार जानली कोई स्कूटर कार नहीं, तो कोई विमारी नहीं। देर राद तक कामन बेड की कोवार अराम करना, मर्द भी हड़पन वी मिनत कर दे, ओधो खदा क्यों पाचवी जंदा से, शोद वाता वर्न साधा जीवन ते साधा सुबा, जे कुछ थोड़ा बिमार है ता दुद के उवदा आ देना, ते जे कुछ वद बिमार है ता किसी हकीम वैद कोड़ों कोई नुस्खा ले लेना, दवादारू कर लेना, और जोग का जियों टंग बिमारियां दा तुफ़ा भी ना लेके आया, कारणी है कि साधे कोड करनों को इस रेर कामने, आम सदारन करांच कामले ही माया हां, जो पांडे स्वाई कार जानिया हां, ते जरवाद आमदनी वाले करांच नौक कर हां, जो सारा काम कर दे हां, करांधियां स्वाणियां जे कि दरे एकठियां होनता होना दी गल्बाद दा विशाक करांविच काम कर दियां माया दियां समस्यावां ही हुल्दियां आप ताही करांच काम करनों वालियां मायां दा पत दा समा बेस्तर ते शाम नूँ खेटन दा समा टीवी ने कोले आया। सरीर कमाण दा शौक काट गया। खेतां वीच काम करनूँ पसल वड़नू पई ये हम। हालवाण ले ट्रेक्टर। आप करनली काम बड़ा काट। दुकानाच काम करनलाई वी नौकर रखे हम। पाव साड़ी हर वरग दे लोकां वीच हत्ती काम करन दी रवायत मुक दी जान दिये। बणया बणाया रेडिमेड जीवन असी बजारों खुरीद के जियों रहें। पदार्थवा दी जीवन दे असर कारण साड़ी ए उद्धासी डिप्रेशन दी बिमारी वद रहें। दिल दे रोगियां दी दार पंजाप्ट दिन बदिन गद्धी जारी है। क्यों मक्रां काट सरीरकां ती वद्धा मानसिक्त नाही। कारण है सड़ी सुमाज दी विगड रही सेत्वा। इस दे नाली डाक्टरां को लो म्री सब्धो वद रहें। जिनानों कोई बिमारी ने हुँँगे। परो ए मैसूस करवे हैं के दुनिया विच सत्वा दो विमार हैं। विमारी दा कारण है वेल अपने आप वलवेकन। अपने बारे सोचनली मिलिया वद्धूसमाज। सेत्मन्द जीवन दासूल है अपने हत्थियां आप काम करना। जी असी होर किसे जोगे नहीं ते काट को काट अपने जोगे था बनी अपना काम आप करन दी अधत काई ते कारदा काम करके मान मैसूस करियें। उनना को खाये जिनना को जेनले जरूरी हुए। आप तौर ते असीं अपनी कबर अपने मूर नाल पोट देए। पाव सुआद मगर लगके बिमारियां से हेड़ने हैं, गुरु साब दा हुकम है, बहुत सादो दूख प्रापत होगे, पो गो रूख सु अंत भिगोगे, चंगी से तले कुछ मुक सुझा हन, अपना कामाप करिये, कसरत रोजाना करिये, तलियां ते ज्यादा के वलियां च चंगा सुचिये तो, अगला लेक है, मनुखी शक्सियत विच निखार, अमल कर तरती बीज सब्दो कर, सच की आब मित दे पाणी, होई किरसान इमान जमाईले, पेस्त दोजक मूडे एव जन, मनुखी जीवन कुद्रदा रचेया, सब तो सुन्दर कृष्मा, मनुखी जीवन दी प्राप्तीक महान प्राप्ती है, जेकर इस प्राप्ती दे समेवी मनुख दुखीक इरंदा है, तो समझो उने कुद्रदी अनमोल बक्षिष नूँ अजाईं गुआ दता, अपने जीवन नूँ सुखामा जा दुखामा बढ़ोना, नुख दे अपने हात्या, जिसने अपनी हिम्मत मेनते लगना लेसनु खिड़े मत्ये जीविया, तो अपने जीवन नूँ सार्थत बना लिया, उदी शक्सियत वेचे निखार होंदा, जिंदकी वेच अक्राउं जीवन चल दे रेण दाना, जिसने हिम्मत हार देती, उसने बाजी हार ले, द्रेडे रादेते स्वेपरोसी सदका जिड़ा इंसान जीवन दी लड़ाई लड़दा, सफलता उसे दे कदम चुल दिया, जीवन विच सफलता दी खुंजी, लगन, मेनत दे हिम्मत, किसमत हारे होई इंसान दे निशान दे, अपनी किसमत मनुखाप कर दे, जिड़ा इंसान अपने प्रती मानदार दे वफदार नहीं, वो किसे लई भी वफदार नहीं हो सब्लाई, जीवन विच सफलता दे मनमोनी शक्सियत जीवन बारे अपनाई गए असूलाउं पे निदबर क इना विच्चो कुझ को सूलिस परकार हैं, चड़दी कला, मनुखनों हमेशा चड़दी कलाच रहना चाहिए, दुख सुकता ओंदी रहन दे हां, जिड़ा इंसान मुश्कलां दा सामना करन तो कबरा आजाई, सम्झों हार गया, हिम्मत अति उद्दम हर मुश्कलनों दू कर सकते हैं, चड़दी कलाविच मनुख होदों ही रह सकते हैं, जे करो अपने आपनों पहचान सके, दुनिया दा शायद कोई भी काम संभव नहीं है, जे कर मनुख अपने खुदीनों बुलंद करलाई, ता फिर परमातमा आप होदी से हैताली पुझ जांगा, जेड़ा प उटकारा पोणा मुश्किल हो जांगा, बदल चाही किन्ने वी संगने क्यों नहीं, सूरज दी केरन जरूर चमक दिया, हमेशा चड़दी कलाच रहन लगी, पहला, बे लोडे फिकर ना करो, बे लोडे फिकर आत्मक शक्तीनों खोर दे हैं, दूसरा, हीन पावनानू त्या जेकर जीवनों लग जाये, तो सब पासिवने रही नजरांगा, चाह था, चानन दी केरन जरूर चमक दिया, इंज समझ लेना के सूरज मुड़ चड़ना ही नहीं, टैंदी कलादा पर देगे, पहला, आर्थिक हानी तो कबराणानी चाहिदा, पैसा ता हथांदी मेल, जिन आप नल दोस्ते, जेडा अपने आप प्रती वफादार नहीं, किसी होर दा वफादार के में बन सकता, अजये मनुख तां तेनके दी नयाई हंदे हन, जेडे हवा दे रुख नाली रुड़ दे हन, जेडा मनुख अपने पले बुरे बारे सोचदा नहीं, जा अपने आप प्रवान ही करदा, उता फिर अपने आप दा वेरी बन जांदा, सफल, सुखावे, जीवन, ते सुन्दर शक्सियत लई, जरूरी है कि मनुख अपने आप दा दोस्त बने, पैडे कर्मां तो बचे, ते अपने आप आप आवनामां ते काबू बना सिके, चंगे कामली अपन पीसा हैता करो, अपने आप नल दोस्ती पाया, मनुख बहुत सारे दुखां दर दान्द मुश्कलां ते ये, कबू पासकता, अपने आप नल दोस्ती नूँ पक्यां करन्दे कुझ नुस्केस परकार्वाना, थेला, मनुख नुक कदे वी अपने आप दा वेरी नी बनना जाइड़ा, जेड़ा करम जावे चार बुरन देव, उस्तो दूर रेंदी कोशिश करो, कदे वी अजया कुझ ना करो, जिस कारण अपने आप तो श्रमिल्दान होना पुए, दूसरा, हमेशा अपने अंदर दिया वास होनने चाही दिया, अपने अंदरों हमेशा नेक सला ही मिल दिया, उदी दृड़ता नलपालना करो, तीसरा, गल्ती मनन दी आदत पव, संसाच कोई विए जया इंसान नहीं है, जिने गल्ती ना केती हो, अपने गल्ती मान के, उन्हों सुदारंदे यतन करना ही इंसान दिया, अपने जीवन विचो सारे गामते दुख दूर हो पर उसनों सुची खुशी के तेवी प्रापत नेहीं। इस तरह उधी पटकन सुकुम होर वाजन दिये। खुशी मनुख दे अंदर है, योधी प्रापती उस्ते हाथ वेचा। जड़े मनुख इस गल्लू नहीं समय दिय। म्रिग त्रिश्णावां तजे फिर देरंदी हुए। यास केवल पाणी की नल मिट दिये। जिसनों कुद्रत ने सारें ली बक्षिया है। इसे तरह खुशी है एक किसे पदार्थक सुख जा पैसे नल नहीं करीदी जा सकते। खुशी दा सची कार सुचे विचारते साधेरें सेन विचो जनम लेंदी है। अजे है उदोई हो सकता जेकर सड़ अपने आपते कबूर। जेकर असी सारे फैसले सोच विचारके कर देयां तो समझे असी सफल हो गए है। अजेया उदोई हो सकता है जदो मुनुक दा अपने आपते पाव मन ते कबूर। मन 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 सेवक बणे नाके मन मन गुलाम बन जाए। मन नुँ अपने कबूर च रखनले हेट लिखियां गल्लावल त्यां दियो। पहला। हमेशा म्रिग त्रिष्णा तो दोर रोओ एदा कोई अम्तने अपनियां सीमावानू अपनियां दोर वसीले ते सच्चाईत यदा अरत करो। इंज मन ते तंदूं इंत अंद्रोस्त बन दे हन ते अनंदधी प्राप्ती हन दियो। बेमार मन ते तंदी पटकन ते दुख दा कारण बन दे हन। 4. मन दी द्रिडता स्वय कबूली जरूरी है क्योंकि कमजोर मन पटक जान दाया ते पटकेया मन मनुखनू कुराहे का दल दाया। 5. हमेशा सोचनी सै रखो वल्त सोचनी पटकन दा कारण बन दियो। ते मनुख अपने मन तों कबू गुवालन दा। 6. सच्चे रस्थे चल दियां इंपर्शन सा प्रापतन दियो। कित्ते विच सफलता। 6. बहुत सारी अजय इंसान मिलन गेजड़ी अपने तंदे विच निराश नजरां दिया। 7. अजय लोक अपने अंदर चाती मारं दे थां। दूजियानू दोशी ठहरां दे हां। 8. कुझ अपनी किस्मत नू कोस्ते हां। 9. कुझ दुश्मनानू दोशी मां दे हां। 9. हारया होया ते निराश आदमी किसे दलील नू सुना नई त्यार नहीं हुंगा। 9. ओ कार्नादी को करंदी वी हिम्मत नहीं करदा। उदे पानेता सफलता केवल गल्त कमानाली प्रापत केती जा सकती है। 9. जड़ी लोक सफलता प्रापत करदे हां। उनवेच कुझ विशेश गोण हुंदे हां। 10. दुजियां दी सफलता वेख केचू उरंदी थां एना गुणानू अपने अंदर प्यादा करंदा यतन करनां चाहिए। 10. जेकर पूरी हिम्मत ते मेनत नाल कोशिश केती जावेता सफलता ज़रूर प्रापत हुंदी है। 10. विकास दे पक्खों लोकानू तेन पागांच वंडिया जासत बार। 11. पहले पाग्चों लोकांदी हां जेडे जीवन पर कोई त्रक्की नहीं करदे। 11. उजित्थो शुरू हुंदी हां सारी उमरों ते खड़े रंदे हां। 12. दुजी किसम देओ लोक हुंदी हां जेडे शुरू विच लगननल काम करदे हां। 12. पर छेती उना दाउत्षा काट जन्दै। 13. पाग्चों लोकांदी हां जेडे सारी उमर लगाता रुंती करदे रंदे हां। 14. अजय मनुक टीसी ते पुझदे हां। 15. उना दे जीवन विच द्रिया वर्गी रवांगी हुंदी है। 16. जीवन ता चल्दे रंदाई नाम है। 16. आउँ अपनी रवांगी बिणाई रखी। 16. जेडे वी कित्ते नूँ अपनाया है। 17. उस्च मुहारत हासल करो। 17. अपने काम नूँ लगन ते द्रिरता नल करो। 18. अपने काम काजी असूल बनाऊ। 18. आउड़ता नल पालना करो। 18. असूल आउड़ती कुर्बानी देके प्रापत कीता लाव स्थाय मी हुनदा। 19. कित्ते विच सफलताले गल्बा दा सिलिक काओणा बौद जरूरियो। अपणी विचार सुचजे टांग नाल प्रब टौन दा तांग सिखुँँँँँँँँँँँदी अन्दरीक चुम्ब की शक्ती हुँदिये, इस शक्तीनु लब्बू तेव जागर करूँँँँँँँँँदी शक्ती सफलताले लोडीन दा बालरत बक्ष दियेुँँ इवन वेच सफलताले मनुखनों सुची किर्थ कर देयां, हमेशा अंचडदी कलाचरेनां चाइदे। जे हा उदोई होएगा, जे कर मनुख स्वय पड़ चोल करूँँँदी ते अपने आपते प्रोसा रखे, ते अपने जीवन दा कोई टीच्या मित्थे, हारां तो को ब दुखांदा वणज करन लई नहीं है, जेडे इंसान खुशियां वणड़ दे हम, दूजयां दी लोड़ वेले सहायता कर दे हम, ते अपने आपनों निकार के राख दे हम, ओ ही सुन्दर ते मन्मोनी शक्सियत दे मालक बढ़ दे हम, ता मुवाद, अगला लेख है जीवन मुक्त, जीवन मुक्त पाव, जीवन जीओंदियां ही मुक्ती हासल कर लेड़ा, आम तोरते मन्या जांदा है कि मनुखनों मरन उपरंती मुक्ती हासल हम दिये, पर गुर्बानी सपष्ट कर दिये कि मनुखनों के इस संसार्च विचर्दियां वी मुक्ती हासल कर सकता है, क की कोई मुनुकु जीवन देयां जी अजे ये वस्थाते पहुन सकत है कि वो दुख विच वी दुख नू मैसूस ना करें आसा विच वी निराश रहें अजे या मुनुकु जीवन मुपत है नर्क सुर्ग ता हरोज साड़े सामने ही हुन दर जदोसी प्रभू नालिक मिख हुन देयां या अच्च जुड़ देयां ता है सुरग पर जदोसी नाम तोर टूट जाननेयां ता नर्कां दे पागी हुजानने गुर्बानी उपदेश कर दिया कि नर्क सुर्ग दोहां ही व बिचारां तो पुरुट के जीवन मुख्त भी अवस्था थे, पुज्या जा सकते। फगत कभीर जी रामकली राग जुगदेश कर दे हम। कवन नर्क क्या सुर्ग बिचारा संतन दो रादे। हम काहू की कान न कड़ते, अपने गुर पर सादे। गुर्बाणी अनुसार जीवात्मादा पर मात्माविट समा जाना ती अपने आपनों पच्छानना ही स्वर गया। कि अकाल पुरुक तो विचड के मायिक पदार्थांच ग्रसे जाना नर्क के। सिरी गुरु अर्जन देव जीवलों उचारी बाणी सिरी सुखनी सावदी नौमी अश्ट पदी दा सत्वाँ पद जीवन मुक्त होन वाले मनुक दी अवस्था ब्यान करदे। जो मनुक प्रभुदी रजानू मिठा करके मन्दाय पावलाहा मिलनते जा नुकसान होनते भी परमात्मादा शुकराना करदे। खुशी ते गमी वेचिक कोजय इरंदे। मिट्टी विच सोने नूँ एक समान मन्दे। अम्रत अते विच्णू खिडे मत्थे सवी कार दे। जिस मनुक दा पावे आदर होवे पावे नेरादर। उस्णू इक समान मन्दे। शैन्शा ते कंगाल दोहानू वराबर जान दे। ते इंज प्रभुदी रजानू अपने जीवन दा गड़ी रा मन दे। वो मनुक जीवन मुक्त कहोंगा। प्रभ की आग्या आतम हितावे जीवन मुक्त सोग कहागा। तैसा हर्क तैसा उस्सोग सदा अनन तै नहीं बियोग। तैसा स्वरन तैसी उसमाटी तैसा अम्रत तैसी बिक्काटी। तैसा मान तैसा अभिमान तैसा रंग तैसा राजान जो वर्ताई साई जुद नान ओ पुर्क कही है जीवन मुक्त। जिस मनुक दे हिर्दे अंदर पगवांत दा वासा हो गया। उत्तन्वंत तन्वाला है, कुल्वंत उची कुल्वाला है, ते पत्वंत चंगे मान इज्जत्वाला भी है। उत्तन्वंत, कुल्वंत, पत्वंत, जीवनमुक्त, जिस रिदय पगवंत। जीवनमुक्त बणलेगी जित्थे गोबिन दे गोणे जरूरी हैं। उथे नाली दुनिया तो मिल्देच उठे मान आदर्ते आर्थक परिवारिक समाजिक मोन उत्यागणा वी अत्यां तलोडेंगा हर। मान मो दोन्नों कोव पर हर गोविंद के गुणंगा वें कोह नानक ए बिद कोव प्रामी जीवन मुफ्त कहाद। विकारांदे हुंदे निरंतर हमल्याथु बचन लें दिन राथ सुचेत होना चाहिदा। इक दिन एक हफ्ता इक मेनिये साललै ही नहीं सगो जीवन पार ठेपया राथ दिन सुचेत रेना जगना जरूरियेद। अंदिन जाग रहे लिवलाई, जीवन मुक्त गत अंतर पाई, इतना ही संभवेज दोसी गुरु देश शब्दनों कीवल रसना नाल पड़ांगे वी नहीं, सगो विचारांगे, ते जीवन विच कमावांगे वी, फुर्मान हन, गुर्मक नाम रत्ते से उद्धरे, गुर्क सब्द विचार, जीवन मुक्त हर नामते आया, हर रख्या, हर राख्या उर्भार, अते जीवन मुक्त गुरु सब्द कमाई, हर्सियों सधी रहे समाई, जब तक मुनुक अप्पाची इनन नहीं करदा, अपने आपनों पचाणदा नहीं, तद तको दा मन निर्मल नहीं हो सब्दा, आप पचाणए, मन निर्मल्स होए, जीवन मुक्त हर पावे सोब्द, तन वाद, अगला लेख है, याद रखना ए जरूरी है, फ्रेदा बुरेदा पलाकर गुस्सा मन नहीं डाए, साड़ी होंद दाइक सुन्द रंग है, साड़ी याद लाश्त, और वेखिये क जादोई शबद, असल्च की महत्ता रखना, इक अजेहा अमला जिसराइं सूच नवा दिमाग ची पठिया होंदिया, हंते बाद विच्चे तन रूप्च प्रग्टावा केता जा सकरा, इप रापत कीती सूच ना साड़ेना लवापरियां कटनावां तजर्बयां आत्ते कंप्योटर, हाट डिस्क वांग दिमाग दी याद शक्ती, बाइट स्विच ना पिजान दिया, मनुख अपणियां सारियां ज्यान इंदरियां तूँ सूच ना प्रापत करला, अखान देखन, कानसों, नाकसों, अन्ते चमडी चून द एसास वेर्वा प्रापत करन द काम कर दिया, इस सारा वेर्वा दिमाग देखा कर लई, पेज या जंग है, दिमाग देखन द सजरी पुराणी यादास्त पिछले कुछ मिन्यादी जानकारी नल्स बंद रख दिया दूर वर्ती यादास्त इस बहुत पहलां वापरियां कटना वानुं याद रखन दी समरता रख दिया जिमिके बच्पनियां यादा आद जो भी वेरवासी कतर करना चौने उसाड़ी द दिमाग सूचना प्रापत कर रहा हुन दया तम विजलाई जा रिसाइनिक रिश्मा तंतुआ विचों लंग दिया हैं ए सूचना सुगंदी अंकड़यां पावनामा जा दृष्टी गत रूप विच प्रापत हुन दिया दिमाग विचे जानकारी वक वक तंतुआ दे आप अपसी मेल जोलवदां या तेस्ता सिद्धा सबंद जानकारी दे दिमाग चुवदेरे कत्र हुन वेचे जिनने तंतुआ विचे आपसी सबंद ज्यादा हुनगे उनने तंतु सबंदी मार्ग वद्ध हुनगे जोके चंगी याददाश्तनाल जुडे हुन देहान यादान बार बार दोहरान या या याद करनली इस ताकच्च वद्धा हुन दे इसे गुंजलदार हाल दाइक अगला कदम वेरवेनु असल च द्रिष्टी गोचर करने इस सूचना जो द्रिष्टी गत अंकड़े यां सुंगन अवाज मावनामा दे रूप चे हासल हुन दे नू त स्वीरान जा प्रतिभिम्बा दे रूप वेच दिमाग ची कतर कीती जांदी है जदों कुझ फेर याद करन दी कोशिश कीती जांदी है ते प्रतिभिम्ब जा परचावें लफजां दे रूप चे उजागर हुन दिगान दिमाग अगम ताकत रखदा है फैल ले होई प्रतिभादा स्वामी है ते कई सौ सुपर कंप्यूटर वे इस दा काम नहीं कर सकते है जवें दिमाग हरेक मनुख दे रूप नूँ हर पक्तों जवें चलन दे टांग अवाज हाथां दे हलोण दे टांग आद दी हर बरिक्की नल कठियां करके उदी उदा खाका बनांद कि असी अपनी यादाष्त वदा सकते है ये स्वाला मत ओरते साथे सामने ह 17 करवी सकते हैं जेवें के सरीर रखवा दे ते मुझबूती लिकसरत जुर और में यादाष्त व्दाणली मानसी लोड़ गुप जिवें के थोलट चिरी यादाष्त काट समरत रख दिय ये य्द बार बार दोहराया जाए जिमे के लगातार पड़ाई करना बार बार याद करना लिखना जाता के सादियां लमेरी याद दा हिस्सा ना बांजान। सिखना ते याद शक्ती दोनई दिमागी पार तों परबावत हुंदी हैं। कबराहट, डार जान दबातों, एड्रीनालिन नांदार साइन पैदा हुंदै जोके सिखनडी ताकतों वदा सकते हैं। पर जेकर तनाव देरे हो जाए ता सिखनडी के रिया ते इस ता उल्ट असर हुंदै। पावनात्मक सद्मया करके वी यादाश्त बुरी तरह परबावत हुंदी है। इस संसार जिते सब कुझ साड़ी कार गुजारी ते निर्बर कर दें। चंगी यादाश्त साड़ी बहुत एम है। इकाम इंसान अपनी यादाश्त दा साथ तो आठफी सदी हिसा वर्तों विच लियांदै ते बाकी हिसा बिना वर्तों विच लियांदी रह जांदै। शुपने सुर्जनामनुख दी। सिर्जनात्मत ताकत दा चिन्वी है ठी। जुरूरी हिस्साबी। असी सुपने जागदयाँ वी सिर्जदयाँ ते सुत्याँ वी। दोंे तरांदे सुपने यांदी। उचेची लोड़ से महत्ता हुन दी है। पर असी गल करांगी नीद चु शुपणें देखनदी, शुपणे साड़ी नीध वेज अच्चेतन मन, अंकोंशियस माइन दा पर चामां ते साड़ीयां इच्छामां दी पूरती हन। इए चेतनमंदियां ओ इच्छामा हन जिनानू चेतनमंद कॉंशिस माइन शायद जागदियां सविकार ना करें। जाई क्या लिए कि सुपने साधियां ओ इच्छामा ते उमंगा दी कबर हन जिनानू असी पूरा नहीं कर सके ज़ा दबा देता है। सुपने हन दियां दो पर्ता हुं दियां हनू इकों जिसनों के सुपने देखन वड़ा याद रह सके ते दूसरी हूं जो अच्छेतनमंदे विचार के उमंगा हन ते याद ₩ नी रखे जासकते। साड़ा अचेतन मन नीद वेचिक मानसी कारज करता है जिसको के सुपन सिर्जणाँ ड्रीम वर्क केंड़ी हाँ इस कारज सतका अचेतन मन दियाँ मंगा ते त्रंगानों इस कांगनाल पेश कीता जानदा है के याद तरह जान। पर नीद जिक कोई खलल ना पड़ाँ इस तरहांदा कारजा जिमें सेंसर बोड़ वलों फिलम बड़न तो बाद उस्च कट वड़ कर दे हान ता जो देखन वाड़े ते दा कोई बुरा असर ना पड़े सुपने दे सेंसर विचो लंगण वेले उना दबियां हुएं इच्छावानों कुदर दी ते मासूम इनुसेंट रूप लेणा तन दा सुपने वाख वाख तरहांदी हुंदे हान कई वार बहुत सारियां सोचांते उमीदाई इकठियां होके कि वक्री तरह दी कल्पनादी सिर्जणां कर दिया हुएं जिवें के किसे इक दा नाम, किसे होर दी शकल ते किसे तीसरे नल मिलदा होदा काम इकठे होके पर तक हुंदे हान पामे अपने आप वेच एक फजूल सुपना ही लगे पर यह चेतन मांदी अन कही कहाणी कहरे ही देगा जिवें किसे अपने ली बहुत गुसा होवे ते उसनों कतल करना चोंदा होवे ता उनों सुपना ये नहीं आएगा कि ओधा कतल कर रहे हैं पर शायद इस तरहां कि कोई अन्जान जा कोई ऐसा मनुख जिदी ओधी जिन्दगी विच कोई विशेश महत्ता नहीं उमर गया या ओधा कतल हो गया कई वार इस अचेतन मन्दे सेंसर ड्रीम वर्क विच कोई खरब भी आ जाये ता सुपने उसे तरह अन्दे योंदे हम जिस तरह अन्दी दब्बी सोच होवे इस तरह हो नाल सुपने वेखन वड़ा नीद विचों जालतां दे कई वार कब्रात नाल ची कामारा लगतां दे सुपने यांदी अपनी दुनिया ओ अन्डिठी दुनिया जेस चो साधिया ओ इच्छामा रेंदिया हम जो पूरिया ना हो सकिया तन वाद अगला लेक है सुर्ती ते जीवन लाइफ जीवन चार रखना दी मेलनाल बने यां L for leveling T I for institute F for E for enlightenment पाज ज्यान नाल रोशन होन दी संस्था कुझ लेंड लेंड लेई खाली पांडे दी लोड है जी पंडा हौमे नल प्रेया होए ता उस वेच कुझ नहीं समा सक्रा ज्यान लेंड लेई स्रीरक तोरते जागन दे नाल नल मानसिक तोरते जागन दी भी जरूरत है पर सड़े विच्चो बहते सुपनेयां दी जिन्दगीच जी रहे हम असल जीवना ओ है जद उसी जीवन दे सारी काम पूरे त्यान नाल एक मन होके कर दे पर असलियत विच असी काम कुझ होर कर दे त्यान के ते होर हुंद है इसे करके सबजी विच लोन पॉना पुल जाने है जा आप रखी वेच अबिबारे सनुआ पी याद भी हुंदा के किते रखी पिर तुसी साड़े नाल नमाज क्यों नहीं पड़ी? तग गुरु साब ने फुर्माया कि तू अड़ात्यान नमाज वन है नहीं सी? उ नमाज किमें परवान हो सकती है ते मैं किस नाल नमाज परदा? अजवी जे पाठ कर देयां सड़ात्यान पाठ वल नहीं काउन इतने किमें परवान है त्यान लगा के मन्वी कागर करंदी लोड है असल चसी अद्धे मननल जी रहे हैं एक तरानल नीद विच चलना है कलास विच पड़ देयां सड़ात्यान खेड़न वल हुंद है ते खेड़ देयां पड़ाईदा डार असी हर कामदूरा कर देयां चाहिदा यह है कि जिती असी स्रीरक तौरते हुए सड़ा मन वी उत्थे हुए साड़ा मन साड़े सरेट ते दे हर कामदा गवा होले असी कई वरे भी पुल जान्या कि हुने असी किसी आदमी नल की गल कीती है इसाड़ी यादधाश्ती कमजोरी नहीं सबो त्यांदी अन होंद है जियोना बुड़े होना नहीं सबो वड़े होना रोज कुछ नमा सिखना सही जीवन दी निशानी है सिखन लई सिरेव ते सुर्त दा होना जरूरी है साड़े कुल समा बहुत कट है जिंदगी दा हर पल पूरे ते अनल जीवी गुसे गिले शिक्वे निंदा ते चुगली बिमारी दी निशानी है देर तक सौंके ते फालतू कमाच समा नश्ट ना करिये सो गो जीवन दा पूरा फाइदा नैं ले ते आनी कागर करके कुछ न कुछ सिख दे रेगे लोड है जीवन जियोन ते समा कटन विच ले अंतर नो समझन दे तर दा अखीरला लेख है फुलांतों ताजगी सिखीर फुल जीवन विच खुशियां ते खेड़े दा पर ते खाँ दुखी तो दुखी व्यक्ती भी फुलांदा खेड़ा वेख इक वार जुरूर मुस्कुरापन दे फुलांतों केवल खुशी ते अनांद ही प्रापतनी हुंदा सबोय सानू जेवन दी जाच वी दस दे है फुलांदा जीवन वी कुछ समेले हुंदा इसे करके व अपने सारे जीवन काल्च खुल के खेड़ा ते खुशी वन दे है पीड दियां कडियां ता हर इंसान दे जीवन चौन जाच जड़े इंसान अपनी पीड नू लेके पीड़त हुंदे हां ते हर वेले पीडां दाई वक्यान कर दी हां वो आप भी दुखी रन दे हां ते दुजियां नू भी दुखी कर दे हां कदे स्थितिय जैवी आंदिया कि लोकी उना तो दूर रेंदा यतन करदे हम पर जड़ी फुल्लावं वांग हर वेले खिडे रंदे हम ते प्यार दिया मेकां बखेर दे हम उई अपनी पीडा फुल सुख दानं पोग दे हम ते दूजयानू खेडे ते खुशियांदा परशाद वन दे हम उना दी शक्सियत वेचे जैए खिच पैदा हो जान दिया जड़ी के दूजयानू उना वल अकर्शक कर दिया जिमें फुल्लावल पौरे खिचे हम दे हम इसे तरह खिडियां रूहाँ वी हमेशा प्यार पे जेपोर या नल किरियां रहलियां हम तरम, रंग, जात, कौम, आदे, नामुते वंडियां क्यों हम फुल्लाने कदे किसे नल वेर विरोध जां वित्करा नहीं कीता नफरत ते वेर ता आतम काती हम इस नल दूज्यानू काट पर अपने आवनू वदेरे पीड हुन दिया पर मातमा दी जीवन रूपी अन्मोल बक्षिश नून नफरत वैर ते विरोध नल क्यों खराब किता जाए जीवन दा अनन्द ओधोई यांदाय जोदों ना कोई व्यारी होगे ते ना कोई बेगान न होगे सारे अपने जापल फिर वेखो फुला वांगी हर व्यक्ती अपने विच्चों खेडा ते खुशबो चलका मारदी नजरी आएगे फिर वेखो फुला वांगी हर व्यक्ती विच्चों खेडा ते खुशबो चलका मारदी नजरी आएगे फुल हम्मे तो निरले था उतो हमेशा दाता वलो मिली दात राई दक्तो वद लोकानों खुशियां ते खेडे देंदा यतन कर दो है उना दे पल्ली सेवा है ते इसे नशेचो गुरूंद अपना सेर उच्चा करी इस कारज विच लगे रहन दे है फुला दे गुल्दस ते बिमारां ते दुखियां नों खेडा देंदे है उना दे कम्रेच दुख दी परचाई नों दूर करन्दा यतन कर दे है दो दिलानों मेर दे हैं ते नफ्रतानों दूर करन्दा यतन कर दे है जिवे फुल्स संसार्च नफ्रत ते इर्खा तो दूर रहके प्रेम दी मैक वंड ने है इसे तरह ही हर इंसान नों प्रेम दी मैक वंड़नी चाहिदी है ए जीवन ता प्रेम लेई भी थोड़ है फिर पला नफरत ते वैर गुरूद लेई समा क्यों वरबाद कीता जाए समेदा तां वत्त वद सद उपयोग करना चाहिदा तां जो असी इस जीवन दे निगुनुवत वद मान सकेए दुखियां दा दर्द वंड़ायां ते लोडवनदा दी सेवा कीतियां एक अदुत्ती अनंद प्रापत हों दे जो अनंद किसे नूँ प्यार कीतियां, सहायता कीतियां, जो सेवा कीतियां मिलदाया उस नड़ोवदिया नांद, होर किसे तरह प्रापती नी हो सकता। दौलती कठी कीतियां जो नशा मिलदा है, वो दौलतनों वंडियां, मिलन वाडे नशे तो बहुती कमजोर ही दा। दौलती कठी कीतियां असल चे नशाता मिलदाई नहीं सो वो हमेदा सेक उलदाई जड़ा तन ते मन दुहनों साड़दाई जदो के किसे दी सहायता कीतियां जो नशा मिलदाई वो तन ते मन नो निखार बख्षड़दाई फोल जवे अपने पिछे मैक चाड़ जांद है इमें इनसान नोवी अपने नेक ते शुब करमादी मैक चाड़ के जानां चाईद है इस मैक नो लोकी अमेशा याद कर दे हम प्यार कर दे हम ते सतकार कर दे हम आउ फोलां तो जेवन दे जाज सिखिए दूज्यांदी सेवा करके लोकाई नाल प्यार करके ते मिट बोलडा बणके अपने विच खेडा ते सुगंदी परिये फिरे सुगंदी ते खेडेनू फुलां वांग वत्तो वद लोकां विच वंडिये इस जीवन रज के जोणदा इस तो वखरा होर कोई रस्ता नहीं है तन्याद